Afternoon friends, I welcome you all on India's largest learning platform Unacademy. Unacademy पे आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम जिस टॉपिक पे, जिस विषय पे बात करेंगे वो ना सिर्फ RPSC ACF बल्कि RAS as well as UPSC में भी बहुत उपयोगी है। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट मेरा एक छोटा सा परिचय। मेरा नाम Naveen Sharma, एनआईटी इलाहाबाद से मैंने बीटेक परस्यू किया, 2013 में गेट क्वालिफाई किया, सेंट्रल गवर्नमेंट में काम किया, 2016 एंड 2017 में सिविल सर्विसेज मेंस क्वालिफाई किया। एक प्रोजेक्ट जो कि climate change and green house gases emission पे बेस्ड है, उससे मैं एसोसिएटेड जुड़ा हुआ हूँ। फ्रेंड्स, Unacademy के प्लस कोर्स में हमने एक कोर्स स्टार्ट किया है on environment and ecology for ACF and RAS, जिसमें RPSC ACF की 10 यूनिट एनवायरनमेंट एंड ecology की मैं कंप्लीट कवर कर रहा हूं। साथ में आने वाले दिनों में economics, science and tech, history भी मैं वहां पे कंप्लीट कवर करूंगा for ACF as well as RAS। ये कुछ वीडियोस हैं जो Unacademy के माध्यम से यूट्यूब पे मैंने एनवायरनमेंट साइंस के लिए बनाए थे, उनकी playlist आप यहां से देख सकते हैं। बेसिक्स ऑफ ecology कवर किया, राजस्थान स्टेट सिंबल कवर किया, physiography and saline tract of Rajasthan cover किया, endangered flora and fauna cover किया और important concepts and terminology related to ecosystem वो भी हमने कवर कर दिया है, जो कि यूनिट वन का आपका पार्ट है RPSC ACF के सिलेबस में। ये सारी चीजें आपको RAS में भी पूरी पूरी हेल्प करेगी। उसी तरह से स्पेशल क्लासेस भी हमने लॉन्च की है। स्पेशल क्लासेस पे कल मैंने जो क्लास ली थी उसमें आपका इंडियन मानसून, जो कि इंपॉर्टेंट फीचर है ज्योग्राफी का, इंडियन मानसून की कंप्लीट पिक्चर देने की कोशिश की है। सारे पैरामीटर्स हमने इंडियन मानसून के कल डिस्कस किए हैं। आप Unacademy के ऐप से स्पेशल क्लासेस में जाके आप इंडियन मानसून का पूरा का पूरा वीडियो देख सकते हैं। उसी प्रकार इकोनॉमिक्स के लिए और human development index and unemployment के लिए भी मैंने टॉपिक वहां पे कवर किया है। Unacademy में जुड़ने के लिए फ्रेंड्स प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। सिंपल प्रोसेस, Unacademy का लर्निंग जो ऐप है वो आपको पहली फुर्सत में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद उसमें आप RPSC कोर्स का चयन कर सकते हैं। तो बेसिकली Unacademy का जो फी स्ट्रक्चर है वो आपका दो साल की फी, यहाँ पे दो साल की फी आठ हजार चार सौ रुपए है। दो साल की फी आठ हजार चार सौ रुपए है। उसमें भी यदि आप मेरा कोड NAV10 use करते हैं, NAV10 use code करते हैं तो आपकी फी को टेन परसेंट वेव ऑफ कर दिया जाएगा। आपकी फाइनल फी होगी सात हजार पाँच सौ साठ रुपए दो साल की। उसी प्रकार आपकी एक साल की जो फी है Unacademy पे वो छह हजार तीन सौ रुपए है। एक साल की फी छह हजार तीन सौ रुपए है। आप चाहें तो इसको ईएमआई के माध्यम से, कई स्टूडेंट ने मुझसे पूछा कि क्या हम ईएमआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। हाँ, आप ईएमआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। जो पर मंथ ईएमआई पड़ेगा एक साल में वो नियर अबाउट 525 पड़ेगा और जो दो साल का आपका ईएमआई वो 315 के अराउंड पड़ेगा। ये पूरी तरह से इंटरेस्ट फ्री है, ये इंटरेस्ट फ्री है। तो मेरा कोड NAV10 use कीजिए, आपको Unacademy पर 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। बेसिकली फ्रेंड्स, जो हमारा आज का विषय है वो है importance of pH in everyday life. RPSC and UPSC सब एग्जाम्स में ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। जो पीएच है हमारा, उस पीएच की क्या यूजफुलनेस है, उसकी क्या यूटिलिटी है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है बेसिक लाइफ में, हमारी हमारी आम दिनचर्या में, ये टॉपिक उससे जुड़ा हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले, जैसा कि आप जानते हैं, आज 22 मई ट्वेंटी सेकेंड में है। ट्वेंटी सेकेंड मई पूरे वर्ल्ड में सेलिब्रेट किया जाता है international day for biological diversity. Twenty second में आज के दिन हम सेलिब्रेट करते हैं अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए international day for biological diversity. आज की जो हमारी इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी जो आज हमारा सेलिब्रेट हो रहा है, उसकी थीम, उसकी थीम कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी ने जो उसकी थीम रखी है वो है our solution in nature. Our solutions are in nature. हमारे समाधान नेचर में सम्मिलित हैं। Our solutions are in nature. ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ना सिर्फ अवेयरनेस के लिए, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हर साल 22 मई को कन्वेंशन ऑन, जो हमारा कन्वेंशन है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का, वो उसमें अवेयरनेस को स्प्रेड करने के लिए हम सेलिब्रेट करते हैं international day for biological diversity on twenty second May. काफी स्टूडेंट्स मुझसे लगातार पूछ रहे थे कि एसीएफ की एग्जाम डेट कब आएगी। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं आरपीएससी एक्टिव है। आज 21 तारीख को, जो हमारा कल जो 21 तारीख गया है, आज के दिन भी आप देखेंगे आरपीएससी की वेबसाइट पे कुछ अपडेट्स हैं। आरपीएससी ने senior grade second Sanskrit education का रिजल्ट डिक्लेयर किया है। तो बेसिकली ऐसा नहीं है कि आरपीएससी काम नहीं कर रहा है। आरपीएससी में मैंने पर्सनली बात भी की है, वहां पे सेक्रेटरी, डेप्यूटी सेक्रेटरी इस तरह के अधिकारी जा रहे हैं। कोविड वायरस का जो लॉकडाउन का हमारा पीरियड है और कोविड पेंडेमिक की जो समस्या उत्पन्न हुई है विश्व भर में, जब थोड़ा सा ये चीजें कम होगी, लॉकडाउन की जो स्थिति से राजस्थान स्टेट उबर जाएगा, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एसीएफ के एग्जाम डेट अनाउंस हो सकती है। तो थोड़ा सा पेशेंस आपको और रखना पड़ेगा। आरपीएससी लास्ट के दो दिनों में उन्होंने कुछ अपडेट्स दिए हैं डिफरेंट एग्जाम्स की, वो वेबसाइट पे जाके आप एक्सप्लोर कर सकते हैं।
देखिए, किसी भी टॉपिक को डिस्कस करने से पहले मेरा फंडामेंटल रूल हमेशा रहता है कि उस टॉपिक को आप सिलेबस में देखिए, वो टॉपिक सिलेबस में कहाँ है, उस टॉपिक का रिलेवेंस सिलेबस के हिसाब से कहाँ है, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। RPSC ACF and FRO का सिलेबस में जो pH Scale है, pH scale and importance of pH in daily life, pH scale and importance of pH in daily life, वो यहाँ पर आप क्लियरली नोटिस कर सकते हैं। अलग से उन्होंने हाईलाइट किया हुआ है pH scale and its importance in daily life ACF and FRO के सिलेबस में। उसी प्रकार ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है, इसकी इंपॉर्टेंस इतनी ज्यादा है कि आरएएस, आरएएस मेंस का सिलेबस में देखेंगे, आरएएस मेंस के सिलेबस में पेपर टू, आरएएस मेंस के सिलेबस में जो पेपर टू मुख्य परीक्षा का जो पेपर टू है, वहां पर भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले सेक्शन में आप देखेंगे pH scale and its importance in daily life, pH scale और उसकी इंपॉर्टेंस जो हमारी आम दिनचर्या में उसकी इंपॉर्टेंस है, वो आपके आरएएस के मेंस के पेपर टू में भी साइंस एंड टेक के पार्ट में क्लियरली हाईलाइट किया हुआ है। तो ये topic ACF, RAS as well as UPSC में भी इसकी इंपॉर्टेंस है। ये टॉपिक आप ढंग से समझिए, इस टॉपिक का एक एक पहलू से क्वेश्चन बनते हैं। आरएएस परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया है, वो मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा आखिरी में कि वो क्वेश्चन क्या था। तो फ्रेंड्स बेसिकली जो pH Scale है, किसी भी चीज को हम शुरुआत करते हैं तो मैंने हमेशा जो फंडा बनता है आपको थ्री डब्ल्यू टेक्निक पे आप बात करेंगे, थ्री डब्ल्यू प्रिंसिपल पे आप बात करेंगे। पहला कि ये प्रिंसिपल जो है pH Scale का डब्ल्यू है, first W what, what does it signify, इससे क्या सिग्निफाई होता है, इससे क्या डिनोट होता है। सेकंड डब्ल्यू होता है हमारा who develop this concept, pH scale का जो कंसेप्ट है उसको किस वैज्ञानिक ने डेवलप किया, सेकंड डब्ल्यू हु। थर्ड आपका डब्ल्यू है वाई, पीएच जो अपना स्केल है या पीएच की इंपॉर्टेंस है उससे जुड़े हुए तमाम सवाल क्या, वाई, वो बेसिकली तीन डब्ल्यू जो है हम इस पूरे वीडियो में आंसर करने की कोशिश करेंगे। What does it signify, who develop the concept of pH scale और वाई। ये बेसिकली थ्री डब्ल्यू टेक्निक मैंने पुराने वीडियोस में भी इस्तेमाल की है और इस टूल का मैं यहाँ पर भी यूज करूंगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले pH Scale को परिभाषित करेंगे, उसके डेफिनेशन को देखेंगे pH Scale से मतलब क्या है। तो pH scale denotes the concentration of hydrogen ion. पहली बात, pH Scale से तात्पर्य कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन से है। हाइड्रोजन आयन के जो सॉल्यूशन, कोई सॉल्यूशन है, उस सॉल्यूशन में hydrogen ion H plus ion, H plus जो हाइड्रोजन आयन है उसका कंसंट्रेशन क्या है वो आपको डिनोट करता है pH Scale. किसी सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन के कंसंट्रेशन को डिनोट करता है pH Scale. pH Scale की दूसरी बात, pH Scale हमें किसी सॉल्यूशन में यह बताता है कि वो सॉल्यूशन एसिड है या वो सॉल्यूशन बेस है।
हमें ये हमें ये इंडिकेशन देता है कि particular solution, particular liquid, aqueous medium या तो वो एसिड है या बेस है। बेस मतलब अल्कलिनिटी, तो या तो अल्कलीन सॉल्यूशन है या एसिड सॉल्यूशन है, ये आपको pH Scale जो उस सॉल्यूशन का पीएच होगा उससे पता चलेगा। तीसरी बात, जो स्केल पीएच का डेवलप किया गया है, जो हम इस पूरे वीडियो में एनालाइज करेंगे, वो लॉगरिथमिक स्केल है। pH Scale लॉगरिथमिक है, उसको कैलकुलेट के लिए हम लॉग टेबल का यूज करते हैं। लॉगरिथमिक मेथड जो मैथमेटिकल टूल है, लॉग मैथमेटिकल टूल है, उसका हम यूज करते हैं। जो स्टूडेंट साइंस बैकग्राउंड के नहीं है या जिनका मैथमेटिक्स बैकग्राउंड नहीं रहा है, उनको इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि लॉगरिथम स्केल क्या होता है और आप pH Scale को लॉग से कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप यदि साइंस के स्टूडेंट नहीं है, यदि आप मैथ्स आपके पास नहीं रहा है इलेवन ट्वेल्थ क्लास में, तो भी आपको मैं बहुत आसानी से यहाँ पे कंसेप्ट समझा दूंगा। देखिए, लॉगरिथमिक स्केल को एक सिंपल सेंटेंस से समझने की कोशिश करें तो उसका मतलब ये निकलता है, यदि पीएच की वैल्यू वन है, यदि पीएच की वैल्यू वन है तो बेसिकली आपका जो हाइड्रोजन जो आयन का कंसंट्रेशन है वो टेन टाइम्स है। यदि पीएच की वैल्यू वन है तो हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन टेन टाइम्स है। जो बेसिकली लॉगरिथम का फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज करेंगे पीएच को कैलकुलेट करने के लिए, जो लॉगरिथम का फॉर्मूला यूज करेंगे पीएच को कैलकुलेट करने के लिए, वो बेसिकली होता है आपका negative of logarithm of H plus, negative of logarithm of hydrogen ion, negative of logarithm of hydrogen ion. मतलब हाइड्रोजन आयन का जो कंसंट्रेशन होगा वो आप यहाँ पे इंसर्ट करेंगे, उसका लॉग लेंगे और उसके लॉग को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका पीएच निकल के आएगा। तो बेसिकली लॉगरिथम क्या है, कैसे कैलकुलेट होता है, ये सिंपल मैं नॉन टेक स्टूडेंट्स के लिए अगली स्लाइड में एक्सप्लेन कर दूंगा। अभी के लिए आप इतना याद रखिए कि बेसिकली जैसे आपका हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन इंक्रीज होता है, हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन इंक्रीज होगा तो पीएच डिक्रीज होगा, और यदि आपका हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन जो है वो डिक्रीज होगा, हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन डिक्रीज होगा तो पीएच आपका इंक्रीज होगा। तो बेसिकली हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन और पीएच आपस में इनवर्सली रिलेटेड है। हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन आपका कम होगा तो पीएच बढ़ेगा, इंक्रीज होगा। हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन आपका कम होगा तो पीएच जो है आपका बढ़ेगा, और हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन कम होगा तो पीएच बढ़ेगा, हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बढ़ेगा तो पीएच घटेगा। तो बेसिकली इन दोनों के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप है। और हम ये भी जानते हैं कि जैसे जैसे किसी सॉल्यूशन के अंदर हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बढ़ता है, उसकी एसिडिटी, उस सॉल्यूशन की एसिडिटी भी प्रोपोर्शनलिटी उस अनुरूप बढ़ती है। किसी सॉल्यूशन के अंदर हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बढ़ता है तो वो सॉल्यूशन उतना ही ज्यादा एसिड हो जाता है, और जिस सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बहुत कम होता है वो सॉल्यूशन उतना ही बेसिक या अल्कलीन होता है। सिंपल बेसिक बात।
जैसे मैंने आपसे कहा था कि नॉन टेक्निकल जो स्टूडेंट्स हैं, नॉन टेक स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने यहाँ पे लॉगरिथमिक जो स्केल है, लॉग, लॉगरिथम कैलकुलेशन कैसे होती है, लॉग की कैलकुलेशन अपन क्या करते हैं, वो मैंने आपको यहाँ बहुत सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश की है। तो बेसिकली फ्रेंड्स, यदि मान लीजिए आपको लॉग कैलकुलेट करना है टेन की पावर थ्री का, लॉग कैलकुलेट करना है आपको टेन, लॉग कैलकुलेट करना है आपको टेन की पावर थ्री का, इसको आप कैलकुलेट करने के लिए आपको बस एक चीज याद में रखनी है कि जो लॉग टेन होता है, लॉग टेन होता है, लॉग टेन की वैल्यू होती है वन, लॉग टेन की वैल्यू होती है वन। जब लॉग टेन की पावर थ्री कैलकुलेट करेंगे तो थ्री जो है बेसिकली पावर से आपका लॉग के बाहर यहाँ पे आ जाएगा, जैसा यहाँ पे दिखा रखा है। थ्री जो है पावर से हटके लॉगरिथमिक एक्सप्रेशन के बाहर आ जाएगा और ये बन जाएगा थ्री इंटू लॉग की पावर टेन। लॉग टेन होता है वन, तो थ्री इंटू वन थ्री, तो लॉग टेन की power three, log thousand equals to three. उसी प्रकार लॉग टेन की पावर माइनस फाइव कैलकुलेट करना है तो वही फॉर्मूला जो पावर है माइनस फाइव की, ये आपकी लॉगरिथमिक जो एक्सप्रेशन है उसके बाहर आ जाएगी और क्या बच जाएगा आपका माइनस फाइव इंटू लॉग की power log ten, minus five into log ten. मैंने आपको बताया ये हमेशा याद रखना है लॉगरिथमिक में लॉग टेन जो होता है वो होता है वन, लॉग टेन की वैल्यू होती है वन। तो बेसिकली इसका आंसर हो जाएगा minus five into one minus five. तो आपको यदि एक प्रैक्टिकल सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन, यदि आपको हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन दिया है 25 डिग्री टेम्परेचर 298 केल्विन जो होता है उस पर आपको हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन दिया है वन इंटू टेन की power minus seven, one into ten की power minus seven mole per litre, mole per litre. तो बेसिकली एक्वस मीडियम में कंसंट्रेशन के लिए अपन जो यूनिट इस्तेमाल करते हैं वो होती है मोल पर लीटर। तो आप जानते हैं पीएच क्या होता है, माइनस लॉगरिथम एच प्लस, जो H plus कंसंट्रेशन है उसका माइनस ऑफ लॉगरिथम वो। तो बेसिकली आप यहाँ पे क्या करेंगे, जो वैल्यू है आपकी वन इंटू टेन की माइनस सेवन, उसको आप H plus की जगह इंसर्ट करेंगे। तो H plus की जगह आपने उस वैल्यू को इंसर्ट किया, टेन की बार माइनस सेवन, माइनस सेवन जो है वो बाहर आ जाएगा और यहाँ बच जाएगा log minus seven into ten. Log ten होता है वन, जैसा कि मैंने आपको यहाँ समझाया, तो बेसिकली हो जाएगा माइनस सेवन, माइनस सेवन। और पीएच कैलकुलेट करने के लिए अपन एक माइनस एक्सप्रेशन ऑलरेडी यूज करते हैं, तो ये माइनस और ये माइनस मिलकर आपका नेट हो जाएगा प्लस, तो पीएच हो जाएगा आपका सात। इस कंसंट्रेशन में पीएच होगा सात। बेसिक चीज टेक्निकल स्टूडेंट इजीली समझ सकते हैं, जो नॉन टेक स्टूडेंट है उनको भी बहुत इजीली समझ में आना चाहिए ये कि लॉगरिथम कैलकुलेशन से अपन पीएच कैलकुलेट करते हैं। आरएस परीक्षा में लॉग भी निकलवाया है, आरएस मुख्य परीक्षा में लॉगरिथम कैलकुलेशन भी करवाई थी 2016 के मेंस के पेपर में, तो बेसिक आपको लॉगरिथमिक कैलकुलेशन आनी चाहिए। तो जैसे हमारा पीएच होता है उसी प्रकार हाइड्रोजन जो आयन है वो तो पीएच को सिग्निफाई करेगा, और यदि आपका यहाँ पर हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड आयन है OH माइनस, वो आपका इंडिकेट करेगा पीओएच को। तो जैसे पीएच है उसी तरह पीओएच की कैलकुलेशन होती है।
तो बेसिकली हमने फंडामेंटल समझा कि pH Scale क्या होता है। pH Scale हाइड्रोजन आयन के कंसंट्रेशन को मेजर करने का तरीका है, जो बेसिकली आपको बताता है कि कोई पर्टिकुलर सॉल्यूशन एसिड है या बेस है या न्यूट्रल है, कितना एसिड है, कितना बेस है या न्यूट्रलिटी है उसमें। ये सारी इंडिकेशन आपको pH Scale से पता लग पाती है। दूसरी बात, पीएच जो वैल्यू है वो अपन कैलकुलेट करते हैं लॉगरिथमिक मैथमेटिकल टूल लॉगरिथमिक की हेल्प से, जिसका फॉर्मूला होता है minus of logarithm of concentration of H plus. तीसरी बात, अब जो मुख्य बात आती है कि pH Scale जो है वो हमने समझा कि what does it signify. Next हमारा है कि pH scale, who develop this scale. Next W, who develop this scale, pH scale किस वैज्ञानिक ने डेवलप किया। तो पीएच जो नोटेशन है इसका जो श्रेय आता है इसको डिवाइस करने का वो है आपके डेनमार्क के, डेनमार्क के बायोकेमिस्ट वैज्ञानिक थे Soren Sorensen. Soren Sorensen Denmark के एक प्रमुख वैज्ञानिक थे। उन्होंने नाइनटीन ज़ीरो नाइन, उन्नीस सौ नौ में, 1909 में आपका pH Scale को डिवाइस किया था। तो पीएच नोटेशन हम जो यूज करते हैं केमिस्ट्री में, साइंस एंड टेक में और तमाम जगहों पे, उसका श्रेय दिया, दिया जाता है आपको। एक फेमस बायोकेमिस्ट है, फेमस वैज्ञानिक है सोरेन सोरेनसन। सोरेन सोरेनसन इन वैज्ञानिक ने 1909 में, 1909 में pH Scale को डिवाइस किया था। बहुत इंपॉर्टेंट बात। और एक बात आप और याद रखिए, पीएच का मतलब होता है, पी मतलब पावर, एच मतलब hydrogen, power of hydrogen. pH का मतलब होता है, पी मतलब आपका पावर, एच मतलब हाइड्रोजन, पावर ऑफ हाइड्रोजन। तो बेसिकली आप ये याद रखिए, पीएच को हम पावर ऑफ हाइड्रोजन भी कहते हैं। और एक जो वैज्ञानिक जिन्होंने डेवलप किया है वो है सोरेन सोरेनसन इन 1909, बायोकेमिस्ट, एक बहुत प्रमुख वैज्ञानिक थे। तो फ्रेंड्स, pH Scale को हमने समझा। अब pH Scale का के कुछ इंपॉर्टेंट पहलू, कुछ इंपॉर्टेंट बारीकियों को समझ लेते हैं। पहली बात, जो पीएच की वैल्यू जो कैलकुलेट करेंगे अपन वो होगा minus logarithm of hydrogen ion का कंसंट्रेशन, जो फॉर्मूला हमने देखा। तो जो भी वैल्यू निकल के आएगी उस वैल्यू की रेंज यहाँ पे डिफाइंड है। पीएच की जो वैल्यू होगी किसी भी सॉल्यूशन की, चाहे वो एसिड हो, चाहे बेस हो, चाहे न्यूट्रल हो, कोई भी सॉल्यूशन है, कोई भी एक्वस मीडियम है, उसकी पीएच की वैल्यू वेरी करेगी बिटवीन 0 टू 14। वैल्यू वेरी करेगी आपकी 0 से 14 के बीच में। 0 टू 14 pH Scale की वैल्यू वेरी करती है। या तो पीएच 0 और 14 के बीच में कोई नंबर होगा, इससे 14 से ज्यादा कोई नंबर नहीं होगा। तो पीएच की वैल्यू हमेशा 0 टू 14 के बीच वेरी करती है, पहली बात। और जो 0 टू 14 के बीच का फिगर आता है आपका 7, जो बीच का फिगर है वो है आपका 7। तो 7 फिगर वो है जहां पे कि सॉल्यूशन को न्यूट्रल, न्यूट्रल कहा जाता है। न्यूट्रल का मतलब ना तो वो एसिड है ना वो बेस है। तो बेसिक बात आप याद रखिए कि पीएच जो स्केल है उसकी वैल्यू 0 टू 14 की रेंज में अपन कैलकुलेट करते हैं, और यहाँ पे 7 जो आपका फिगर है ये डिनोट करता है न्यूट्रलिटी को।
अगर आप सेवन से लेफ्ट साइड में जाएंगे तो यहाँ पे आपकी सॉल्यूशन की एसिडिटी बढ़ेगी। जैसे जैसे आपका पीएच सात से कम होता रहेगा, सात से कम छह होगा और एसिड होगा, पांच होगा और एसिड होगा, चार होगा और एसिड होगा। तो जैसे आप सेवन से जीरो की तरफ बढ़ेंगे, जीरो की तरफ आपका पीएच वैल्यू कम होती आएगी, उतनी एसिडिटी बढ़ती आएगी। तो हम बोल सकते हैं पीएच का वैल्यू जितना कम होता है सॉल्यूशन उतना ही एसिड होता है। अगर पीएच का वैल्यू वन है तो सॉल्यूशन टू वाले पीएच वैल्यू से ज्यादा एसिड है। जितना पीएच वैल्यू कम होती है एसिडिटी उतनी ज्यादा होती है। इसके विपरीत, इसके कॉन्ट्राडिक्शन में आप देखेंगे, यदि बेसिडिटी की बात करें तो बेसिक नेचर किसी मीडियम का या अल्कलाइन नेचर उसके मीडियम का, वो अगर देखें यहाँ पे तो वो वैल्यू वेरी करती है सेवन टू फोर्टीन की रेंज में, वो वैल्यू वेरी करती है सेवन टू फोर्टीन की रेंज में। तो जैसे आप सात से चौदह की तरफ अग्रसर होंगे, पीएच की वैल्यू बढ़ेगी सेवन टू फोर्टीन की तरफ, तो आपका बेसिडिटी, बेसिक नेचर या एल्कलिन नेचर बढ़ता रहेगा। इसका मतलब जिस सॉल्यूशन का पीएच बारह होगा वो आपका जिस सॉल्यूशन का पीएच नौ है उससे ज्यादा बेसिक होगा। तो बारह पीएच वाला नौ वाले से ज्यादा बेसिक होगा। जैसे आप सात से चौदह की तरफ बढ़ेंगे आपका बेसिक नेचर एक्वस मीडियम का बढ़ते आएगा। बेसिक बात है। उसी प्रकार जैसे मैंने पीएच कैलकुलेट किया, मैंने आपको बताया पीएच कैलकुलेशन में हाइड्रोजन आयन का लॉगरिथम लेके उसके आगे माइनस लगा देते हैं। हम जब हाइड्रोक्साइड आयन OH माइनस, जब हम OH माइनस हाइड्रोक्साइड आयन को कैलकुलेट करते हैं, उसके कंसंट्रेशन निकालते हैं, उसके कंसंट्रेशन का लॉग निकालते हैं, उसके बाद उसका माइनस कर देते हैं, तो आपको मिलता है पीओएच। जैसे पीएच होता है उसी प्रकार आपका होता है पीओएच। फर्क ये है यहाँ पे हाइड्रोजन आयन की जगह हाइड्रोक्साइड आयन का कंसंट्रेशन मेजर किया जाता है। तो एक, एक फॉर्मूला निकल के ये आता है कि जो पीएच वैल्यू होगी किसी एक्वस सॉल्यूशन की और उसी एक्वस सॉल्यूशन की जो पीओएच वैल्यू होगी वो दोनों जोड़ के आपका फोर्टीन मिलेगा। ये याद रखिएगा, किसी एक्वस मीडियम के किसी सॉल्यूशन की pH value X Y Z कुछ भी हो जीरो से फोर्टीन के बीच होगी, ये कंफर्म है, जीरो से फोर्टीन के बीच होगी। उसी प्रकार पीओएच वैल्यू भी, पीओएच वैल्यू भी किसी सॉल्यूशन की जीरो टू फोर्टीन के बीच वेरी करती है। तो दोनों को आप ऐड करेंगे तो दोनों का ऐड उस पर्टिकुलर सॉल्यूशन के लिए हमेशा फोर्टीन आएगा। ये याद रखिएगा, summation of pOH and pOH is always equals to fourteen. ये इंपॉर्टेंट पहलू है, याद रखिए। फ्रेंड्स, हमने ये देखा कि pH Scale क्या होता है और पीएच का जो एसिडिटी का पैरामीटर है और बेसिक पैरामीटर कैसे बढ़ता है, वो आप यहाँ यहाँ से आपने समझा। अब आगे देखते हैं हम कुछ हमारे कॉमन एसिड्स जो हम जनरली यूज में काम में लेते हैं, आम दिनचर्या हमारी जो आम लाइफ में ये एसिड और बेसिस काम में आते हैं, उनका पीएच क्या है। तो यहाँ पे एक सिंपल स्लाइड के माध्यम से मैंने जो कॉमन एसिड्स, कॉमन बेसिस हमारे हम सबके दिनचर्या से जुड़े हुए हैं, उनके मैंने यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। एग्जाम में general Science के पेपर में आरएएस का पेपर हो, एसीएफ का पेपर हो, आपसे सीधा पूछ, डायरेक्टली पूछ सकता है ये पर्टिकुलर सॉल्यूशन है, इसका पीएच क्या होगा। तो कॉमन चीजों के पीएच आपको पता होने चाहिए।
शुरुआत करते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। हाइड्रोक्लोरिक एसिड जहां पे कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन बहुत ज्यादा है, जहां पे एक बहुत ही एक कंसंट्रेटेड मीडियम है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन है, उसका पीएच जीरो के तरफ टेंड करता है, बहुत ज्यादा एसिडिक नेचर का होता है, बहुत ज्यादा एसिडिक नेचर का होता है, वहां पे पीएच जीरो की तरफ टेंड करता है। इसी प्रकार हमारी बॉडी में जो स्टोमक है, स्टोमक में हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस होता है, तो बेसिकली उस एसिड का माप, उस एसिड का जो वैल्यू है वो आपका पीएच वन के अराउंड होता है। लेमन जूस, जो लेमन जूस हम पीते हैं, पीने में हमें सोर टेस्ट लगता है उसका, वो भी एसिडिक है, उसका पीएच आपका टू के अप्रॉक्स रहेगा। यहां तक विनेगर की बात करें, acetic acid, vinegar means chemical formula है एसिटिक एसिड, उसका पीएच आपका, ये भी हमारे डेली जो हम कुकिंग करते हैं, कुकिंग में विनेगर काम में आता है। लेमन जूस भी आपने आए दिन ड्रिंक किया होगा, तो वहां पे पीएच दो है। विनेगर के केस में जो आपका पीएच है वो थ्री है, तीन पीएच थ्री। ऑरेंज की बात करें तो फ्रूट ऑरेंज, वहां पे जो आपका सिट्रस फ्रूट है, सिट्रिक एसिड होता है, यहाँ पे आपका जो पीएच है वो 3.5 है। ऑरेंज से मिलता है हमें सिट्रिक एसिड, सिट्रस फ्रूट की श्रेणी में आता है, यहाँ पे पीएच 3.5 है। इसी प्रकार सोडा और ग्रेप्स, वहां पे पीएच आपका चार मिलता है, ये सब एसिडिक नेचर के हैं। सॉर मिल्क, यदि मिल्क खट्टा एक जो मिल्क है जिसमें एसिडिटी ज्यादा है, वहां पे आपका पीएच होगा 4.5। और जो फ्रेश मिल्क हम पीते हैं, काम में लेते हैं, वहां पे पीएच होता है फाइव। हमारा जो ह्यूमन सलाइवा है, जो ह्यूमन सलाइवा है, वहां पे पीएच रहता है आपका सिक्स टू एट के बीच वेरी करता है, सिक्स टू एट के बीच वेरी, अप्रोक्सीमेटली न्यूट्रल कैरेक्टरिस्टिक का आपका सलाइवा का जो नेचर है वो एसिड और बेस के बीच में न्यूट्रल कैरेक्टरिस्टिक का आप उसको कह सकते हैं। प्योर वाटर, जो वाटर ड्रिंक करते हैं वहां पे पीएच आपका सात है, प्योर वाटर का पीएच सात है, इसको आप याद रखिए। तो बेसिक चीजें, जितना पीएच कम होगा उस पर्टिकुलर सॉल्यूशन का एसिडिटी उतना ही ज्यादा होगा। अब आगे देखिए, यदि हमारे ब्लड की बात करें, हमारा ब्लड, इंसान का ब्लड, ह्यूमन बीइंग का ब्लड जो प्लाज्मा है, वहां पीएच मिलेगा आपको 7.4, वहां पीएच मिलेगा आपको 7.4। जो आपका एग वाइट है, जो एग अपन खाते हैं उसमें प्रोटीन होता है, वहां पीएच मिलेगा आपको एट, वहां पीएच आपको वैल्यू मिलेगी आठ। एग वाइट भी एसिडिक नेचर का है, वहां पीएच है एट। आपका ब्लड इंसान का वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा बेसिक है, एग वाइट बेसिक है, और ब्लड का प्लाज्मा भी सात से ज्यादा है। ब्लड का जो हमारा ब्लड है उसका पीएच सेवन से ज्यादा है, तो जब पीएच सात से ज्यादा होता है तो उसमें basic characteristic, alkaline characteristic develop हो जाती है, तो हमारा ब्लड हम कहेंगे बेसिक है। एग वाइट जो आप खाते हैं प्रोटीन, वो भी बेसिक है। सी वाटर, सी वाटर जो आप देखेंगे समुद्री पानी, वो भी आपका बेसिक है, वहां पे पीएच एट है। बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा हम यूज करते हैं तमाम हमारे उसमें कुकिंग पर्पस के लिए, वहां पे उसका बेकिंग सोडा का फॉर्मूला होता है N A H C O three, Na sodium hydrocarbonate, sodium hydrocarbonate होता है बेकिंग सोडा, NaHCO3, यहाँ का पीएच है आपका 9, यहाँ पे पीएच आप नोटिस करेंगे 9 पीएच है। उसी प्रकार हमारी बॉडी में जो एसिडिटी डेवलप होती है, जो हम कभी स्पाइसी फूड खाते हैं, स्पाइसी फूड खाने की वजह से जो हमारा स्टोमक है वहाँ पे बहुत ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस होता है, और एसिड प्रोड्यूस होने की वजह से कई बार आपके स्टोमक में, आपके इंटेस्टाइन में आप थोड़ा इरिटेशन महसूस करेंगे, थोड़ी दिक्कत महसूस करेंगे, तो वहाँ पर आप यूज़ करते हैं एंटा एसिड का, वहाँ पर आप एंटा एसिड यूज़ करते हैं। तो उसका पीएच चूंकि वो एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, तो बेसिकली वो बेस है और उसका पीएच होता है आपका 10, वो बेस है, एसिड को न्यूट्रलाइज कर देगा, आपकी जो इरिटेशन है वो दूर हो जाएगी, 10। उसी प्रकार अमोनिया वाटर, उसका उसका पीएच है 11, ये और बेसिक है। Lime water, lime water, lemon juice का पीएच था 2, लेकिन लाइम वाटर का पीएच है जो कि कैल्शियम का कंपाउंड से मिलकर बना है, कैल्शियम एलिमेंट से मिलकर बना लाइम वाटर, वहां पे पीएच है 12, मतलब ये और बेसिक है, बहुत ज्यादा बेसिक है। उसी प्रकार ड्रेन क्लीनर, ड्रेनिंग के क्लीनिंग के लिए हम जो क्लीनर यूज करते हैं उसका पीएच है 13। और आपका sodium hydroxide, caustic soda, caustic soda, sodium hydroxide, इसका पीएच बहुत ज्यादा है 14। तो बेसिकली सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच 14 है, बहुत बेसिक है। और आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड का कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन, वहां पीएच बहुत कम है, 0 के आसपास है। तो बेसिकली वेरी कर रहा है ये, ये different type of common acid common bases है जो एग्जाम से पूछे गए हैं सवाल और इसे पूछे जाएंगे। आपको एक चार्ट अच्छे से याद होना चाहिए कि बेसिकली इंपॉर्टेंट जो चीजें जो आप हम सबसे जुड़ी हुई हैं उनका पीएच क्या है, खासतौर ब्लड का। आपका हमारा ब्लड पीएच 7.4 है जो कि बेसिक नेचर का है। उसी प्रकार जो एग हम यूज करते हैं उसका पीएच 8 है, वो भी बेसिक नेचर का है। तो ये चीजें आपको याद होनी चाहिए। विनेगर जो हम कुकिंग पर्पस में काम में लेते हैं वहां पीएच 3 है। आपका लेमन जूस पीएच 2 है। आप सोर मिल्क यूज करते हैं तो वहां पीएच बहुत कम है, 4.5। यदि फ्रेश मिल्क पीते हैं तो फ्रेश मिल्क जो हम सेवन कर रहे हैं, दूध का हम सेवन कर रहे हैं, उसमें भी एसिडिक प्रॉपर्टीज है, एसिडिक नेचर है, वहां पीएच 5 है। ये बेसिक चार्ट आप याद रखिए, आपको हेल्प करेगा आपके एग्जाम में, पर्टिकुलरली साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पेपर में, चाहे आरएस का पेपर हो चाहे एसीएफ का पेपर हो। तो फ्रेंड्स ये ये एक, एक मैंने आपको बहुत ही सिंप्लीफाई कर दिया है, एक मैंने एक स्केल के माध्यम से आपको चीज़ें और एक्सप्लेन कर दी है। ये सब चीज़ें जो मैंने आपको बताई यहाँ पे वो सारी चीज़ें यहाँ लिखी हुई हैं। एक डिफरेंस, ब्लैक कॉफ़ी जो पीते हैं उसका पीएच ही 5 रहता है। ब्लैक कॉफ़ी जो हम इस्तेमाल करते हैं वहाँ पीएच 5 है, मतलब कॉफ़ी भी आपकी एसिडिक नेचर की है। यूरिन जो इंसान का यूरिन है वहां भी पीएच एसिडिक नेचर का है, 6 है। उसी प्रकार आपका आप यहाँ पे नोटिस करेंगे जो हम सोप इस्तेमाल करते हैं, साबुन नहाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो भी पीएच 12 है, वो भी बेसिकली बेसिक नेचर का है। जो सोप हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो बेसिक नेचर का है।
और आपके ब्लड का जो हमारा ब्लड है वहां पे पीएच आप देखेंगे थोड़ा सा सेवन से ज्यादा है, सेवन पॉइंट फोर। बेसिकली वो आपका जो ब्लड, हम सबके ब्लड का जो पीएच है वो आपका बेसिक है, बेसिक नेचर का है। पर हमारा सेल, हमारे बॉडी के, हमारे बॉडी में जो सेल्स पाए जाते हैं, साइटोप्लाज्म में जो सेल पाए जाते हैं, उन सेल का जो पीएच है वो बेसिकली आपका सिक्स पॉइंट एट है। हमारी बॉडी में पाए जाने वाले सेल्स का जो बेसिकली पीएच है वो सिक्स पॉइंट एट है, सेवन से कम है, सात से कम है। मतलब वहां पे जो पीएच है वो डिनोट कर रहा है बेसिक प्रॉपर्टीज को, बेसिक प्रॉपर्टीज को आइडेंटिफाई कर रहा है। याद रखिए बॉडी के सेल का पीएच सात से कम है, बेसिक है, और बॉडी का हमारा जो ब्लड है वहां पीएच सात से ज्यादा है जो कि एसिडिक है। तो हमने अब तक डिस्कस किया पीएच क्या है, पीएच को किस वैज्ञानिक ने, यहाँ पे देखेंगे डेनमार्क के साइंटिस्ट थे सोरेन सोरेनसन, जिन्होंने पीएच को कंसेप्ट को डेवलप किया। pH Scale को कैसे मेजर करते हैं, pH Scale होता क्या है, लॉगरिथमिक एच प्लस का फॉर्मूला, ये सारे हमने इस अभी तक समझे। अब हम आगे इसी में कड़ी में आगे बढ़ते हैं कि पीएच को डिटरमाइन करने के लिए कौन से इंडिकेटर्स का इस्तेमाल करते हैं। पीएच कैलकुलेट तो आप लॉगरिथमिक स्केल से कर लेंगे, minus log of H plus concentration, pH निकल के आ जाएगा। लेकिन पीएच की डिटरमाइन करने के लिए पीएच की वैल्यू को कि कोई सॉल्यूशन पर्टिकुलरली एसिड है या कोई सॉल्यूशन पर्टिकुलरली बेसिक है, वो कौन से इंडिकेटर्स हैं जो हम इस्तेमाल में लेते हैं, इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पीएच पे आता है, ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए। तो बेसिकली बहुत सारे इंडिकेटर्स हम इस्तेमाल करते हैं, कुछ इंडिकेटर्स नेचुरल इंडिकेटर हैं, कुछ इंडिकेटर आपके सिंथेटिक इंडिकेटर हैं, वो हम इस्तेमाल करते हैं किसी सॉल्यूशन को चेक करने के लिए वो एसिड है या बेस है। तो जैसे मैंने आपसे कहा पहली बात कि एसिड जो होता है उसका टेस्ट सोर होता है, उसका टेस्ट सोर होता है, और वो बेसिकली आपका एसिड की प्रॉपर्टी ये होती है कि जो लिटमस पेपर होता है, मैं आगे बताऊंगा लिटमस पेपर क्या है, अभी समझिए। लिटमस पेपर को एसिड जो है वो ब्लू से रेड में कन्वर्ट कर देता है। यदि आपने, यदि किसी सॉल्यूशन जो कि एसिडिक नेचर का है उसमें आपने लिटमस पेपर को डिप किया तो लिटमस पेपर का कलर ब्लू से रेड कन्वर्ट हो जाएगा आपका इस एसिडिक सॉल्यूशन में। जबकि बेस जो होता है वो बेसिकली आपका लिटमस पेपर के रेड जो कलर है, रेड कलर को वो ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। तो बेसिकली जो बेस है वो, वो रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। एसिड ब्लू टू रेड और बेस रेड टू ब्लू, बहुत सिंपल चीज। और लिटमस जो पेपर है वो एक नेचुरल इंडिकेटर है, हमें नेचुरल रिसोर्सेज से मिलता है, ये आर्टिफिशियल नहीं है। मैं बताऊंगा लिटमस क्या है, अभी के लिए याद रखिए लिटमस एक नेचुरल इंडिकेटर है। उसी प्रकार हल्दी, हल्दी भी आप कह सकते हैं। और हमारा एक और चीज है टर्मरिक, जो टर्मरिक है, जो हल्दी टर्मरिक भी आप इस्तेमाल करें, टर्मरिक भी जो है वो भी एक नेचुरल इंडिकेटर है। टर्मरिक भी एक नेचुरल इंडिकेटर है जो बेसिकली आपका किसी सॉल्यूशन में डिप करते हैं तो एसिड का कलर, एसिड की वजह से उस पर कलर चेंज हो जाता है। तो ये सब ये सब चीजें इंडिकेट करती हैं आपकी कि कोई पर्टिकुलर सॉल्यूशन एसिड नेचर का है या बेसिक नेचर का है। एक सिंपल एग्जाम, एग्जाम्पल से आपको मैं बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल समझा दूंगा यहाँ पे।
सपोज कि आपने किसी इंडिविजुअल ने व्हाइट क्लोथ पहना है, सफेद कपड़े पहने हैं, उस सफेद कपड़े पे यदि वो एक कड़ी, जो कड़ी होती है वो कड़ी वो खा रहा है और उस पर व्हाइट क्लोथ पे वो कड़ी गिर गई, तो उससे स्टेन डेवलप होगा। वो स्टेन होगा येलोइश टाइप का, जो स्टेन डेवलप होगा वो येलो कलर का स्टेन डेवलप होगा। जब आप उस पर सोप रब करेंगे, उस पर्टिकुलर क्लोथ पे आप सोप रब करेंगे, तो सोप में, सोप का नेचर होता है बेसिक, सोप का नेचर होता है बेसिक। सोप क्या करेगा, जो येलोइश कलर वहां पे आपके टी शर्ट पे, शर्ट पे, व्हाइट क्लोथ पे आया है, सोप उसको रगड़ने पे, साफ करने में उसको रेडिश ब्राउन में, रेडिश ब्राउन में उसको कलर चेंज कर देगा। तो बेसिकली कलर क्यों चेंज हो रहा है, क्योंकि सोप बेस है। तो बेस, जैसे मैंने लिटमस पेपर के बताया, वैसे यहाँ पे सोप बेस का काम कर रहा है और बेस की प्रॉपर्टी है कि वो यहाँ पे कलर को चेंज कर रहा है। तो कोई पर्टिकुलर कलर किस कलर से कौन से कलर में जाएगा, ये डिपेंड करता है कि सॉल्यूशन एसिड है या बेस है। अगर आप लिटमस पेपर यूज कर रहे हैं तो लिटमस पेपर एसिडिक सॉल्यूशन में जाके ब्लू टू रेड कन्वर्ट होता है, और यदि आप रेड लिटमस पेपर यूज कर रहे हैं तो बेस में जाके रेड टू ब्लू में कन्वर्ट हो जाता है। तो depending on the nature of solution, वो एसिड है बेस है, उसके अकॉर्डिंग आपका कलर चेंज होता है, ये आप याद रखिए। इसके अलावा कुछ हमारे सिंथेटिक इंडिकेटर्स हैं, ये तो मैंने नेचुरल इंडिकेटर्स की बात की, कुछ सिंथेटिक इंडिकेटर्स हैं, वो सिंथेटिक इंडिकेटर्स भी आप इस्तेमाल करते हैं आपके ये पता लगाने के लिए कि वो एसिड है या बेस है, जैसे कि मिथाइल ऑरेंज और फिनोल्फथलीन, फिनोल्फथलीन, फिनोल्फथीन मिथाइल ऑरेंज, ये एक सिंथेटिक इंडिकेटर्स है, सिंथेटिक तरीके से हमें मिलते हैं, नेचुरल तरीके से नहीं मिलते, वो भी हम यूज करते हैं किसी सॉल्यूशन का पता लगाने के लिए कि वो एसिड है या बेस है। ये इंपॉर्टेंट बात आप याद यहाँ पे रखिए। अभी जो मैंने आपको सारी बात बोली उसको मैं यदि समराइज करूं तो मैं शॉर्ट में लिख सकता हूं कि एसिड जो होते हैं, जो एसिडिक सॉल्यूशन होते हैं, वो आपके वो ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देते हैं, पहली बात। और जो आपके बेसिक सॉल्यूशन होते हैं, जो बेस होते हैं, वो रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं। तो बेसिक एसिडिक जो होंगे वो ब्लू टू रेड कन्वर्ट करेंगे और बेस जो होंगे वो रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देंगे। उसी प्रकार मिथाइल ऑरेंज जो कि आपका सिंथेटिक इंडिकेटर है, ये आपका इसका कलर मिथाइल ऑरेंज का ओरिजिनल कलर होता है आपका रेडिश ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज का ओरिजिनल कलर होता है रेडिश ऑरेंज। तो बेसिकली कोई एसिड का सॉल्यूशन में आप मिथाइल ऑरेंज को यूज करेंगे तो बेसिकली उसका सॉल्यूशन का कलर चेंज हो जाएगा रेडिश ऑरेंज टू रेड। उसी प्रकार यदि मिथाइल ऑरेंज इंडिकेटर आप इस्तेमाल करेंगे किसी बेस में, किसी बेस में आप इस्तेमाल करेंगे तो कलर का जो चेंज होगा वो ऑब्जर्व करेंगे आप, रेडिश ऑरेंज जो कि इसका ओरिजिनल कलर है वो बेस में जाने में कन्वर्ट हो जाएगा येलो के, येलोइश कलर में, येलो में। तो यहाँ पे ध्यान दें कि एसिड में मिथाइल ऑरेंज का कलर चेंज हो रहा है आपका रेडिश ऑरेंज टू रेड, और बेस में कन्वर्ट हो रहा है रेडिश ऑरेंज टू येलो। इसी प्रकार फिनोल्फथलीन जो कि एक सिंथेटिक इंडिकेटर है मिथाइल ऑरेंज की तरह, यहां पर भी कलर चेंज होता है। तो ये बेसिकली फिनोल्फथलीन जो है ये एक्चुअल में कलरलेस है, एक्चुअल में ये कलरलेस है। तो एसिड में जब उसको डिप करते हैं तो उसका कलर चेंज नहीं होता है। ये पहले भी कलरलेस था, एसिड में डिप करने के बाद भी कलरलेस रहता है। तो पहली बात कि फिनोल्फथलीन जो है वो आपका एसिड में डिप करने में उसमें कलर चेंज नहीं होता है, इट रिमेन कलरलेस। उसी प्रकार आपका जो फिनोल्फथलीन है इसको हम बेस में डिप करते हैं कि सॉल्यूशन जो कि बेसिक है वहां पे आप डिप करते हैं तो इसका कलर जो है, चूंकि ओरिजिनल कलर इसका कलरलेस है, इसका ओरिजिनल कोई कलर नहीं होता है, बेस में डिप करने में इसका कलर चेंज हो जाएगा टुवर्ड्स पिंक, पिंक कलर में परिवर्तित हो जाएगा। तो बेसिकली डिफरेंट इंडिकेटर्स हैं जो बेसिकली डिफरेंट कलर चेंज करते हैं डिपेंडिंग ऑन सॉल्यूशन एसिड है या बेस है। ये आपको वर्बाटिम याद होना चाहिए, ये बेसिक इंडिकेटर्स आपको वर्बाटिम इनकी प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए कौन सा कलर क्या चेंज हो रहा है, एग्जाम में पूछ सकता है। तो मैंने आपसे कहा कि लिटमस का बताया कि लिटमस जो है बेसिकली आपका ब्लू टू रेड या रेड टू ब्लू कर रहा है डिपेंडिंग ऑन दी नेचर की एसिड है या आपका बेस है। अब लिटमस बेसिकली है क्या, लिटमस क्या है? लिटमस एक नेचुरल इंडिकेटर है, मतलब हमें नेचुरल रिसोर्सेज से ये जो बेसिकली इंडिकेटर है ये प्राप्त होता है, नेचुरल रिसोर्सेज से आपको इंडिकेटर प्राप्त होता है, पहली बात। दूसरी बात, इसका ओरिजिनल कलर जो लिटमस सॉल्यूशन होता है इसका ओरिजिनल कलर होता है आपका पर्पल, इसका ओरिजिनल कलर होता है पर्पल। और बेसिकली ये लिचन, लिचन जो कि अलगी और फंगस, अलगी और फंगस का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। लिचन जो कि बेसिकली अलगी और फंगस का आपका सिम्बायोटिक इन्वायरमेंट ecology में हमने पढ़ा है कि लिचन अलगी और फंगस का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, उसको लिचन बोलते हैं। तो बेसिकली ये जो हमें लिटमस सॉल्यूशन मिल रहा है जिसका कलर पर्पल है, हमें इस प्लांट से ही मिलता है, हमें इस प्लांट से ही, लिचन से ही मिलता है, जो कि अलगी और फंगस का आपका सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। ये आप याद रखिए। एक चीज और, लिटमस सॉल्यूशन अपने आप में, लिटमस सॉल्यूशन अपने आप में ना तो बेसिक होता है, नीदर एसिडिक नॉर बेसिक, ना तो एसिड होता है ना वो बेस होता है, इसका कलर होता है पर्पल। तो ये खुद एसिड खुद बेस नहीं है, लेकिन एसिड में डिप करने में या बेस में डिप करने में इसका कलर जो है वो परिवर्तित हो जाता है। वो चीज आपको याद में रखनी चाहिए। देखिए, हमने अब तक कुछ इंपॉर्टेंट बातें करी। हमने देखा कि बेसिकली जो pH Scale क्या होता है और किसने pH Scale को डिनोट किया, किसने शब्द को कॉइन किया, कुछ important pH common acid common bases वो हमने देखे कि कौन से कॉमन एसिड कॉमन बेसिस का पीएच क्या होता है, वो पैरामीटर आपने यहाँ समझा। ये स्लाइड आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन इसे पूछ सकता है। उसी प्रकार पीएच का अपन डिटर्मिनेशन कैसे करते हैं, अपन यूज करते हैं मिथाइल ऑरेंज, आप यूज करते हो लिटमस पेपर, आप यूज करते हो फिनोल्फथलीन, आप टर्मरिक यूज करते हो, और तमाम नेचुरल रिसोर्सेज आप और भी यूज कर सकते हो। कैबेज तक, जो कैबेज है वो भी आप यूज कर सकते हो किसी सॉल्यूशन के पीएच को डिटरमाइन करने के लिए। तो ये चीजें देखते हैं, कुछ हमने देखा कि कलर क्या चेंज हो रहा है, वो भी आपको यहाँ से समझ में आया। और लिटमस के बारे में मैंने बताया आपको, लिटमस बेसिकली जो यूज करते हैं प्रॉपर्टी पता लगाने के लिए कि एसिड है बेस है, तो लिटमस क्या होता है वो मैंने आपको इस स्लाइड से अच्छे से समझाने की कोशिश की।
आगे बढ़ते हैं। अब हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इस चैप्टर का, इस टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि आपके सिलेबस में साफ-साफ मेंशन किया हुआ है। आप यहाँ पे नोटिस ध्यान से कीजिए, आपके सिलेबस में ये चीज क्लियरली लिखी हुई है कि pH scale and importance of pH in daily life, pH scale and importance of pH in daily life को अलग से क्लियरली डीमार्केट किया हुआ है। तो बेसिकली ये टॉपिक को आपको इंपॉर्टेंस ऑफ pH Scale तो बहुत अच्छे से याद करनी है। मैं आपको आगे बताऊंगा इससे एग्जाम में आरएस मेंस में क्या क्वेश्चन पूछा गया है और तमाम क्वेश्चन इससे आने वाले परीक्षाओं में बन सकते हैं, चाहे कोई भी एग्जाम हो आरपीएससी का चाहे यूपीएससी का। Friends, importance of pH in daily life को समझते हैं। देखिए, चाहे ह्यूमन बीइंग हो चाहे आपका एनिमल हो, ह्यूमन बीइंग हो चाहे एनिमल हो, दोनों के केस में पीएच बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हमारी बॉडी पीएच सेंसिटिव है, इंसान की बॉडी पीएच सेंसिटिव है, उसी प्रकार एनिमल की बॉडी भी पीएच सेंसिटिव है। हमारी बॉडी जो है वो एक बहुत ही नैरो रेंज, एक बहुत ही नैरो रेंज 7 टू 7.8, हमारी बॉडी बहुत ही नैरो रेंज 7 टू 7.88 की रेंज की पीएच में ही सर्वाइव कर सकती है। इसी पर्टिकुलर पीएच रेंज में हमारी बॉडी के अंदर कई बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं। ये बहुत ही नैरो रेंज है। यदि पीएच इससे कम हो गया या पीएच इससे बहुत ज़्यादा हो गया तो हमारी बॉडी में दिक्कत आएगी, हमारी बॉडी उसको झेल नहीं पाएगी, सर्वाइव नहीं कर पाएगी। तो आप ऐसे बोल सकते हैं कि एक स्मॉल चेंज इस रेंज से, एक स्मॉल चेंज यदि पीएच में ऑब्जर्व किया गया इंसान के अंदर तो पूरा प्रोसेस डिस्टर्ब हो जाएगा। और ये सेम चीज़ अप्लाई होती है एनिमल्स के केस में भी। तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारी बॉडी में मैक्सिमम जो हमारी बॉडी के अंदर बायोकेमिकल रिएक्शंस, इंसान की बॉडी में जो बायोकेमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं वो एक नैरो पीएच रेंज में होते हैं, जिसकी वैल्यू 7 टू 7.8 के बीच वेरी करती है। तो कितनी सिग्निफिकेंस है इंसान की लाइफ में? पहली बात तो यही है कि पीएच हल्का सा भी डिस्टर्ब हुआ तो बायोकेमिकल रिएक्शंस प्रॉपरली नहीं हो पाएंगे, उनको स्पेसिफिक पीएच चाहिए, तो आपकी बॉडी में तमाम समस्याएं होंगी और इंसान जीवित भी नहीं रह पाएगा। तो पहली बात तो आपने देखा कि पीएच ह्यूमन एंड एनिमल्स के लिए कैसे सिग्निफिकेंट है। सेकंड पॉइंट, एसिड रेन। हम जानते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड पहले से मौजूद है और कार्बन डाइऑक्साइड वाटर से मिलके, एच टू ओ से मिलके hydrogen carbonate, hydrocarbonate H two C O three का फॉर्मेशन करता है। एच टू सी ओ थ्री का फॉर्मेशन करता है कार्बन डाइऑक्साइड वाटर से मिलके एटमॉस्फेयर में। तो जो रेन वाटर आपका नीचे आता है वो ऑलरेडी एसिडिक होता है। जो रेन वाटर हम जिस बारिश का पानी हमारी पृथ्वी की सतह पे आता है वो हमेशा एसिड होता है, क्योंकि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड पानी से रिएक्शन करके एच टू सी ओ थ्री बनाता है, वो ऑलरेडी उसमें मौजूद रहता है। तो अभी याद रखिए कि रेन वाटर हमेशा एसिडिक होगा। लेकिन जब रेन वाटर का पीएच, वो हमेशा रेन वाटर का पीएच सेवन, सात से कम तो होगा ही, क्योंकि एसिड का मतलब पीएच 7 से कम है, 7 से कम है। लेकिन जब other sources like sulphur dioxide, नाइट्रोजन ऑक्साइड SO2 या NOx, ये गैसेस आपकी हाइड्रोजन से रिएक्ट करेंगी, आपकी एस टू ओ वाटर से रिएक्ट करेंगी, तो वाटर वेपर से रिएक्शन होगा आपका सल्फर डाइऑक्साइड का, वाटर वेपर से रिएक्शन होगा आपका नाइट्रस ऑक्साइड का, तो फॉर्मेशन होगा आपका सल्फ्यूरिक एसिड का और नाइट्रिक एसिड का, एच टू एस ओ फोर का और H N O three, sulphuric acid and nitric acid, इनका फॉर्मेशन होगा। तो पीएच ये ऑल स्ट्रॉन्ग एसिड है, इनकी वजह से पीएच आपका और डिप होगा। तो पीएच डिप होने से जब पीएच इतना डिप हो जाता है कि फाइव पॉइंट सिक्स, 5.6 से पीएच कम, जब पीएच की वैल्यू 5.6 से भी कम हो जाती है तो हम बोलते हैं कि आपकी जो बारिश है वो अम्लीय है, वो बारिश जो है रेनफॉल है वो एसिडिक है, उसी को हम एसिड रेन बोलते हैं। जब आपका पीएच 5.6 से कम हो जाता है रेनफॉल का तो उसी को हम एसिडिक रेन भी बोलते हैं। और जब ये एसिड रेन, जब ये एसिड रेन आपकी रिवर्स में फ्लो करती है, रिवर्स में जब इस बारिश का पानी रिवर में गिरता है तो वो बेसिकली उस पानी को, उस पानी के पीएच को भी एसिडिक प्रॉपर्टी होने के कारण उस पानी के पीएच को भी और नीचे गिरा जाता है। नॉर्मली रिवर वाटर का पीएच 7 के आसपास होता है, लेकिन जब इसमें आपका एसिडिक वाटर आके मिलेगा तो पीएच कम हो जाएगा, एसिडिक प्रॉपर्टीज वाटर में इंट्रोड्यूस हो जाएंगी। उसकी वजह से जो एक्वेटिक आपके तमाम बर्ड्स या एक्वेटिक आपके एनिमल्स जो कि वाटर बॉडीज में रहते हैं उनकी लाइफ जो है वो स्टेक पे आ जाएगी। क्योंकि मैंने आपको कहा चाहे एनिमल हो, चाहे ह्यूमन बीइंग हो, चाहे बर्ड हो, वो एक पर्टिकुलर पीएच रेंज, वो पर्टिकुलर पीएच रेंज में सर्वाइव करते हैं। जब पीएच रेंज इससे डिस्टर्ब हो जाता है तो उनकी लाइफ के लिए खतरा पैदा हो जाता है। उसी प्रकार जब ये एसिडिक वाटर आपका नीचे रिवर में जाके गिरेगा तो ये रिवर के वाटर को एसिडिक बना देगा, जिसकी वजह से जो एक्वेटिक लाइफ उस पर डिपेंडेंट है वाटर पे, उनकी लाइफ स्टेक पे ये खतरे में आ जाएगी। तो इतना इंपॉर्टेंस है पीएच का। थर्ड, जैसे एनिमल्स के लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए, उसके लिए प्लांट्स के लिए भी, उसी प्रकार प्लांट्स के लिए या एग्रीकल्चर में क्रॉप्स के लिए, प्लांट्स के लिए या एग्रीकल्चर में क्रॉप्स के लिए भी आपका पीएच बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए जो आपकी सॉइल होती है, कोई पर्टिकुलर प्लांट, कोई पर्टिकुलर प्लांट या पर्टिकुलर क्रॉप, वीट ले लीजिए, राइस ले लीजिए, कोई भी क्रॉप ले लीजिए, ये बेसिकली उस सॉइल में तभी कल्टीवेट हो पाती है, तभी उग पाती है जब उस सॉइल का पीएच एक स्पेसिफिक रेंज में हो। हर क्रॉप को ग्रो करने के लिए एक स्पेसिफिक पीएच चाहिए, या तो थोड़ा एसिडिक चाहिए या थोड़ी बेसिक चाहिए। तो बेसिकली जब पीएच का जो आपका लेवल है वो डिस्टर्ब होता है, सॉइल एक्सेसिव एसिड हो जाती है या सॉइल एक्सेसिव अल्कलीन हो जाती है या सेलिन नेचर की हो जाती है, उस केस में जो पीएच, ऑप्टिमम पीएच चाहिए उस प्लांट को या उस क्रॉप को वहां पे कल्टीवेट होने के लिए, वो उसको नहीं मिलेगा। परिणाम स्वरूप ये होगा आपका कि जो वो प्लांट या क्रॉप है वो वहां पे डाई कर जाएगी, वो वहां पे उसका अस्तित्व खत्म हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि पीएच इन प्लांट्स में कैसे आप उसको एनालाइज कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे इंसान की बॉडी का डाइजेस्टिव सिस्टम, हमारी बॉडी में हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, हमारी बॉडी का बायोलॉजिकल पार्ट डाइजेस्टिव सिस्टम, उसमें भी पीएच की बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जैसा कि आप जानते हैं हमारी बॉडी में स्टोमक जो है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हमारी बॉडी में स्टोमक ऑलरेडी हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से आपका जो एसिडिक, हमारे स्टोमक में जो एसिड है वो एक से दो के बीच में है। हमारे स्टोमक में जो एसिड है बेसिकली उस मीडियम का, उस मीडियम का जो पीएच है वो वन से टू के बीच में है, क्योंकि वो एसिडिक नेचर का है due to production of hydrochloric acid और एचसीएल। हमारा स्टोमक में एचसीएल की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से उसका नेचर एसिडिक है। तो जब आप स्पाइसी फूड, जब आप बाहर से स्पाइसी फूड खाते हैं या मिर्ची भरा खाना खाते हैं आप, तो आपकी स्टोमक जो है वो बहुत ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस करता है। आपका स्टोमक बहुत ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस करता है, उसकी वजह से आपको आपके शरीर में काफ़ी, पेट में, आपके स्टोमक में काफ़ी इरिटेशन महसूस होगी, आपको काफ़ी इरिटेशन महसूस होगी, कभी कभार आपको पेन भी महसूस हो सकता है। तो बेसिकली जब इरिटेशन, अपन इसको बोलते हैं एसिडिटी, इसको हम बोलते हैं बेसिकली एसिडिटी। आपने टर्म सुनी होगी कि पेट में इरिटेशन बहुत स्पाइसी फूड खाने की वजह से होता है, उसे अपन बोलते हैं एसिडिटी। तो एसिडिटी को हटाने के लिए, चूंकि एसिड है, एसिड कैसे हटेगा? जब आप बेस का यूज करेंगे, कोई बेस एसिड से केमिकल रिएक्शन करके न्यूट्रल चीजों को प्रोड्यूस करेगा, तो बेसिकली आपकी दिक्कत दूर हो जाएगी। तो यहाँ पे जो बेस हम यूज करते हैं एसिडिटी को रिमूव करने के लिए, उसको हम बोलते हैं ant acid, anta acid, ant acid. तो बेसिकली एंट एसिड आप यूज करते हैं और इनके एग्जाम्पल हैं milk of magnesia. Milk of magnesia इसका एग्जाम्पल है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया मतलब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का वाटर में सॉल्यूशन, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का वाटर में सॉल्यूशन को अपन बोलते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। जब ये एंटासिड आप यूज करेंगे आपके बॉडी में, इसको कंज्यूम करेंगे, तो आपका जो एसिड है स्टोमक के अंदर वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा बेस से रिएक्शन करने के बाद में, और बेसिकली इरिटेशन फिर आपको महसूस नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी। तो अब हम देखते हैं बेसिकली कि आपका यहाँ पे आ, इसमें एक चीज आप ये भी देख सकते हैं कि पीएच जो है हमारी डेली लाइफ में इंपॉर्टेंट है। पीएच की इंपॉर्टेंस एनिमल और प्लांट्स के डिफेंस सिस्टम में भी है। पीएच की इंपॉर्टेंस एनिमल और प्लांट्स के आपके डिफेंस, एनिमल और प्लांट्स के डिफेंस सिस्टम में भी पीएच की बहुत इंपॉर्टेंस है। देखिए तमाम लोग मुझसे पूछ रहे हैं बेसिकली आपका जो ये है आपका बेसिकली कि ये पीएच में पोटेंशियल होता है, पोटेंशियल भी यूज करते हैं, लेकिन पीएच को जो डिफाइन किया गया है वो पावर ऑफ हाइड्रोजन, पावर ही यहाँ पे पोटेंशियल को डिनोट कर रहा है। तो मुझसे सवाल पूछा है अशोक शर्मा जी ने कि इसको पोटेंशियल, तो हाँ पोटेंशियल बोल सकते हैं, पर पीएच को हम जनरली पावर ऑफ हाइड्रोजन बोलते हैं। एक बात और आप याद रखिए यहाँ पे, जो पूजा अग्रवाल जी ने सवाल पूछा है कि क्या इसका पीडीएफ मिल सकता है, तो जो भी हम पीपीटी बनाते हैं, जो भी हम यूट्यूब में Unacademy के माध्यम से आपको जो लेक्चर सब कर रहे हैं, इसका पीडीएफ हम Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन कोर्स में, Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन कोर्स में हम पीडीएफ इसका अपलोड करवा देते हैं। तो आप यदि Unacademy का प्लस कोर्स लेंगे तो आपको ये सारे पीडीएफ वहां पे मिल जाएंगे। मेरे कोड एन ए वी टेन का यूज कीजिए, आपको वहां पे फी में टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। तो फ्रेंड्स आगे बात करते हैं, आप एनिमल्स और प्लांट्स के केस में पीएच सेल्फ डिफेंस में भी, सेल्फ डिफेंस में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कैसे? इसका बेहतरीन एग्जांपल है आपका बी।
इसका बेहतरीन एग्जांपल है आपका बी। हनी बींग जो होता है, हनी बी है, हनी बी की स्टिंग, अपन बोलते हैं बी की जो स्टिंग लगती है तो बॉडी में दिक्कत, हनी बी है उसकी स्टिंग जब बेसिकली किसी इंसान को वो वो स्टिंग करेगा, वो उसको टच करेगा, तो बेसिकली वो जो स्टिंग है उसकी, उससे आपकी बॉडी में एक बर्निंग सेंसेशन, उससे आपकी बॉडी में एक बर्निंग सेंसेशन प्रोड्यूस होगा, उससे आपकी बॉडी में एक बर्निंग सेंसेशन प्रोड्यूस होगा हनी बी की स्टिंग से। तो वो सेंसेशन क्यों प्रोड्यूस होता है? क्योंकि हनी बी की स्टिंग में जो बी है उसमें आपका methanoic acid H C double O H, H C double O H methanoic acid होता है। वो मेथेनोइक एसिड आपका जब इंसान की बॉडी में वो बी का पेन वो स्टिंग करेगा तो एक बर्निंग सेंसेशन होता है आपका मेथेनोइक एसिड की वजह से। तो बेसिकली एसिड बॉडी में इंसर्ट हो गया है तो इसकी वजह से सेंसेशन हो रहा है। इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करेंगे आप? बेस का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि बेस एसिड से केमिकल रिएक्शन करने के बाद चीजों को नॉर्मल कर देगा, न्यूट्रलाइज कर देगा। तो यहाँ पर आप जिस बेस का इस्तेमाल करते हैं जब हनी बी की स्टिंग लगती है, आप यूज करते हैं बेकिंग सोडा का। अब बेकिंग सोडा जो कि सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट NaHCO3, अब baking soda sodium hydrocarbonate N A H, NaHCO3, उसका आप इस्तेमाल यहाँ पे करेंगे। ये इंपॉर्टेंट बात आप याद में रखिए। उसी प्रकार कुछ ये एक बेसिकली डिफेंस मैकेनिज्म है। वो बी है, उसको डर है कि इंसान उसको नुकसान पहुंचा सकता है, तो नुकसान पहुंचाने से बचने के लिए उसको लगता है कि नुकसान इंसान उसे नुकसान पहुंचा रहा है, तो उसकी स्टिंग जो है वो बेसिकली अपना उसमें उसको बाइट कर लेता है, और बाइट करने के परिणाम स्वरूप जो मेथेनॉइक एसिड है उसके शरीर में वो बेसिकली प्रवेश कर जाता है आपका इंसान की बॉडी में। तो वो एक डिफेंस मैकेनिज्म है जो हनी बी ने अडॉप्ट किया हुआ है। उसी प्रकार एक प्लांट, यहाँ पे देखेंगे नेटल प्लांट, यहाँ पे इमेज देख रहे होंगे आप, नेटल प्लांट की आप इमेज देख रहे होंगे, नेटल प्लांट ये भी एक डिफेंस मैकेनिज्म को अडॉप्ट करता है, उसमें भी आपका पीएच का यूज है। तो नेटल प्लांट की जो बेसिकली इसकी आप देखेंगे पत्तियां जो हैं, जो लीव्स हैं वो स्टिंगिंग, थोड़ी स्टिंगिंग हेयर है, इनकी पत्तियां थोड़ी वो चुभेंगी आपको, थोड़ी चुभेंगी पत्तियां, स्टिंगिंग हेयर है। तो बेसिकली जब इन पत्तियों को कोई एनिमल या ह्यूमन बीइंग टच करने की कोशिश करता है तो बेसिकली ये जो पत्तियां हैं, ये जो लीव्स हैं, इनसे मेथानोइक एसिड, इनसे मेथानोइक एसिड प्रोड्यूस होता है जो इंसान या फिर उस एनिमल की बॉडी में एंटर कर जाता है। जब कोई इंडिविजुअल इसके कांटेक्ट में आता है तो बेसिकली मेथानोइक एसिड ये उसमें इंसर्ट कर देता है उसकी बॉडी के अंदर, जिसकी वजह से अगेन जैसे हनी बी के केस में था, यहाँ पर भी आपको सीवियर पेन और बर्निंग सेंसेशन महसूस होगा। सीवियर पेन और बर्निंग सेंसेशन यहाँ पर भी महसूस होगा, क्योंकि यहाँ पे बॉडी में आपके एसिड जो कि मेथानोइक एसिड है वो आ चुका है। तो इससे इसको एसिड को न्यूट्रलाइज करना और चीज़ों को नॉर्मल करने के लिए आपको यूज करेंगे यहाँ पे आप नेटल प्लांट का जो मेथानोइक एसिड है उसको उसको दूर करने के लिए आप यूज करेंगे यहाँ पे डॉग प्लांट की पत्तियां, डॉग प्लांट की लीव्स। एक डॉग प्लांट है जो बेसिकली जनरली जब नेटल प्लांट पाए जाते हैं उसके आसपास डॉग प्लांट के पौधे भी दिख जाएंगे। तो डॉग प्लांट के जो पत्तियां हैं वो बेसिक नेचर की हैं, वो आप उस मेथनॉइक एसिड पे स्क्रब या रब करेंगे तो बेसिकली आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, बर्निंग सेंसेशन की समस्या दूर हो जाएगी। तो आप समझ सकते हैं कि डिफरेंट प्लांट्स, डिफरेंट एनिमल्स अपने डिफेंस मैकेनिज्म के लिए एसिड और बेस को बाहर दूसरे किसी कॉन्टेक्ट में जो आता है उसको इंसर्ट करते हैं, पीएच का इस्तेमाल करते हैं अपने सर्वाइवल के लिए। कितना इंपॉर्टेंट है पीएच। एक और फैक्टर जिसपे एक क्वेश्चन आपके आरएस मेंस एग्जाम में आया है, जो मैं आगे वाली स्लाइड में डिस्कस करूंगा, वो है आपका टूथ डीके। टूथ डीके में भी पीएच का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो बेसिकली टूथ डीके, जो आपका टूथ का एनामल है, जो टूथ का एनामल है, ये कैल्शियम फॉस्फेट, जो आपके टूथ का एनामल है कैल्शियम फॉस्फेट से मिलके बना है। कैल्शियम फॉस्फेट इसको कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है आपके टूथ के एनामल को, और कैल्शियम फॉस्फेट इंसान की बॉडी में हार्डेस्ट नोन सब्सटेंस कहा जाता है। कैल्शियम फॉस्फेट इंसान की बॉडी में हार्डेस्ट सब्सटेंस के तौर पे रिकॉग्नाइज किया जाता है। तो बेसिकली आप यहाँ पे याद इस बात को ध्यान रखेंगे कि जब आपका जो कैल्शियम फॉस्फेट जिसकी वजह से आपके टूथ का एनामल बना है, तो तमाम चीज़ें आप जो खाने में इस्तेमाल करते हैं, डिफरेंट फूड आर्टिकल्स आप यूज़ करते हैं, आपका जो फूड आर्टिकल खाने के बाद भी टीथ जो है वो डिस्ट्रॉय नहीं होते, खराब नहीं होते। कारण है कि hardest substance calcium phosphate protect कर रहा है। कैल्शियम फॉस्फेट आपके टूथ जिससे मिलके बना है वो प्रोटेक्ट कर रहा है, आपके बेसिकली कोई भी फूड आर्टिकल खाने के बाद भी दिक्कत नहीं होती है। लेकिन यदि आप कोई चीज़ को खाएं और खाने के बाद में प्रॉपरली वॉश नहीं करें, यदि आप प्रॉपरली वॉशिंग नहीं करें तो फूड पार्टिकल्स या शुगर का कंटेंट, फूड पार्टिकल्स या शुगर का कंटेंट वो आपके टीथ के बीच में फंस जाएगा। और बेसिकली वो टीथ के बीच में फंसने के बाद में जो बैक्टीरिया आपके माउथ में है, जो बैक्टीरिया आपके माउथ में है वो बेसिकली उस फूड पार्टिकल्स को और शुगर को डिग्रेड कर देंगे। बैक्टीरिया उन फूड पार्टिकल्स और शुगर को कर देंगे डिग्रेड, और डिग्रेड करने से क्या प्रोड्यूस होगा आपका एसिड। तो बेसिकली जो डिग्रेडेशन होगा आपके माउथ के अंदर बैक्टीरिया द्वारा, जो चीज़ें फंस गई हैं खाने की, शुगर की, उनको डिग्रेड करने के बाद में प्रोड्यूस होगा आपका एसिड। उस, उस, उस एसिड का जो पीएच है वो जनरली 5.5 से भी कम हो जाता है। जो पीएच बेसिकली एसिड में हम जानते हैं पीएच 7 से कम होता है, और यहाँ पे आपका जो बैक्टीरिया माउथ में प्रेजेंट है उसने उस फूड स्टफ को या शुगर को कन्वर्ट कर दिया है एसिड में, एसिड प्रोड्यूस हुए हैं एज ए केमिकल रिएक्शन, और उस उन एसिड की वजह से आपका पीएच और कम हो गया, 5.5 से भी कम हो जाता है। तो बेसिकली आपके माउथ में एसिडिक कंडीशंस डेवलप हो गई हैं, और ये एसिडिक कंडीशन जो है बेसिकली आपके टीथ को, आपके टूथ इनामल जो कि कैल्शियम फॉस्फेट से मिलकर बना है, बहुत हार्डेस्ट सब्सटेंस है, इसको वो इरोड करती है। ये एसिडिक कंडीशन आपके इनामल को इरोड करती है, जो कि बहुत लंबे समय में आप देखेंगे वो टूथ का डीके।
जो हम इस्तेमाल करते हैं टूथ डीके, वो टूथ डीके का मतलब यही है जो एसिडिक कंडीशन आपके माउथ में प्रोड्यूस हुआ है उसने आपके टीथ को कोरोड कर दिया है और एज ए रिजल्ट आपका टूथ डीके होना स्टार्ट हो गया है। तो टूथ डीके जब भी आप शब्द आए आप कैल्शियम फॉस्फेट को दिमाग में लाना, फिर आप बैक्टीरिया जो माउथ में है उसको दिमाग में लाना, फिर आप ये देखना कि जो बैक्टीरिया प्रेजेंट है उसने वहां पे जो हमारा फूड स्टफ शुगर कंटेंट जो हमारे दांतों में फंस गया है उसको एसिड में कन्वर्ट कर दिया है और उस एसिडिक मीडियम की वजह से आपका जो इनामल या कैल्शियम फॉस्फेट है वो बेसिकली कोरोड हो गया है, वो बेसिकली टूथ डीके के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये फैक्ट अब देखा। एक और चीज देखिए, मैंने आपको बताया कि इंसान की बॉडी में जो तमाम सेल हैं, ह्यूमन बॉडी में जो साइटोप्लाज्म के अंदर साइटोप्लाज्म जो हमारे ह्यूमन सेल्स हैं उनका पीएच है 6.8, उनका पीएच है 6.8, जबकि जो हमारी बॉडी में ब्लड पाया जाता है ब्लड का पीएच होता है 7.4। तो बेसिकली 6.8 की बात करें या ब्लड के पीएच 7.4 की बात करें, दोनों पीएच 7 के आसपास हैं, दोनों पीएच वैल्यू 7 के आसपास है। तो आप कह सकते हो कि अप्रोक्सीमेटली जो हमारा बॉडी है वो न्यूट्रल पीएच 7 और 7 के आसपास के रेंज में फंक्शन कर रहा है। जब ये वैल्यू 7 से बहुत कम या 7 से बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो बेसिकली इंसान की लाइफ फेवरेबल नहीं रहेगी, उसकी लाइफ स्टेक में आ जाएगी, उसका सर्वाइवल स्टेक में आ जाएगा। जब ये पीएच की वैल्यू 6.8 से गिर के सेल में बहुत कम हो जाएगी, जब ब्लड का पीएच 7.4 से बढ़ के 8 या 9 के पार पहुंच जाएगा तो सर्वाइवल की कंडीशन बहुत डिफिकल्ट हो जाएगी। एक बात आप और याद रखें, जो हमारे ऑल दो हमारी पूरी बॉडी का पीएच 7 के आसपास मेंटेन, लेकिन हमारा स्टोमक, हमारे स्टोमक के अंदर खाने को डाइजेस्ट करने के लिए एसिडिक मीडियम है होता है, HCl produce stomach hydrochloric acid produce करता है जिसका पीएच 1 से 2 की रेंज में है। तो यही पार्ट स्टोमक की बॉडी का ऐसा पार्ट है जहां पे आप एसिड का बहुत हाईली नेचर पाएंगे, हाईली एसिड पाएंगे HCl की फॉर्म में। तो बेसिकली जब आपका पीएच जो हमारा 1 से 2 के बीच में है वो कैसे, तो सवाल ये उठता है कि हमारा स्टोमक जो है वो हमारे तमाम बॉडी पार्ट जो हैं वो 7 और 7 के आसपास की रेंज में सर्वाइव कर रहे हैं। 7 से बहुत ज़्यादा कम होने में या 7 से बहुत ज़्यादा होने में वो बॉडी पार्ट उनका सर्वाइवल स्टेक में आ जाएगा। तो पर कैसे आपका स्टोमक जो है वो इतने कम पीएच जो कि 1 से 2 की रेंज में है, इतने कम पीएच 1 से 2 की रेंज में सर्वाइव कर रहा है, उसका क्या कारण है? तो इसका जवाब ये है कि बेसिकली आपका डिस्पोजेबल सेल्स, इसका जवाब है डिस्पोजेबल सेल्स। स्टोमक सेल्स जो हमारी बॉडी के अंदर मौजूद हैं वो जब इस हाईली एसिड जो कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड 1 से 2 के कांटेक्ट में आते हैं तो बेसिकली वो कांटेक्ट में आने से लगातार मर जाते हैं, वो सेल खत्म हो जाते हैं और उन सेल को नए सेल रिप्लेस करते हैं, उन सेल को नए सेल रिप्लेस करते हैं। तो बेसिकली हमारे शरीर का ढांचा वो इतने स्टोमक में, इतने हाई एसिड में भी स्टोमक के सेल्स सर्वाइव कैसे कर रहे हैं, वो जैसे ही वो सेल्स आपके उन हाई एसिडिक कंडीशन 1 से 2 पीएच की रेंज के कॉन्टैक्ट में आएंगे वो बेसिकली खत्म हो जाएंगे, उनको रिप्लेस नए सेल उसे रिप्लेस कर देंगे। तो basically replacement and dying, replacement and dying, ये फीचर आपके स्टोमक सेल्स में लगातार चलता रहता है। उसी वजह से आपका स्टोमक इतनी हाई पीएच इतनी लो पीएच कंडीशन में, इतनी हाई एसिडिक कंडीशन, इतनी लो पीएच कंडीशन में सर्वाइव कर लेता है। वो सेल खत्म हो जाते हैं, उनको नए से रिप्लेस कर देते हैं। एक फैक्ट और है कि जो हमारी स्टोमक, ह्यूमन स्टोमक की जो लाइनिंग है, ह्यूमन स्टोमक की जो लाइनिंग है वो हर सात से दस दिन के गैप में, ह्यूमन स्टोमक की जो लाइनिंग है वो हर सात से दस दिन के गैप में ऑटोमेटिकली रिप्लेस हो जाती है, हमारी बॉडी उसको रिप्लेस कर देती है, क्योंकि वो भी निरंतर आपके एसिडिक मीडियम जो कि एच सी एल है उसके कॉन्टेक्ट में है। तो हमारी जो इंसान की बॉडी है वो स्टोमक की लाइनिंग को हर सात से दस दिन में रिप्लेस कर देती है। तो इंसान की बॉडी ने उस मीडियम में सर्वाइव करने का एक अडेप्टेशन का इंसान ने बॉडी ने एक मैकेनिज्म ढूंढ लिया है। तो इंसान की बॉडी अडेप्ट हो गई, ये इवोल्यूशन से हुआ है, ये ओवर ए पीरियड एवोल्यूशन से हुआ है। स्टोमक सेल इस तरह के हैं हमारे शरीर में जो बहुत ही कम पीएच में सर्वाइव करते हैं, क्योंकि वो मर जाते हैं, उनका स्थान नए पीएच, नए जो आपके नए सेल्स हैं वो ले लेते हैं। फ्रेंड्स, हमने अब तक समझा यही चीज आपकी एनसीईआरटी में, ये जो मैंने सारी आपको फैक्ट्स बताए इंपॉर्टेंस ऑफ पीएच के, ये सारा का सारा पिक्चर आपका एनसीईआरटी बुक में क्लियरली मेंशन है। तो मैंने आपको हमेशा कहा है कि एनसीईआरटी बुक्स किसी भी टॉपिक के लिए एक बेसिक फंडामेंटल चीज का काम करती है, वो हमेशा हेल्प करती है आपके एग्जाम की प्रिपरेशन में। हमेशा आप कोशिश कीजिए, एनसीईआरटी हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, दोनों, दोनों माध्यम के स्टूडेंट उसे पढ़ सकते हैं और बेसिक फंडामेंटल चीजें वहां पर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की होती हैं। तो importance of pH in every life, ये एनसीईआरटी का स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये सारी बातें मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी हैं, सारे मैंने आपको इंपॉर्टेंस समझा दी है। मैं अब जस्ट आपके सामने पॉइंट रीड कर देता हूँ कि प्लांट और एनिमल के लिए पीएच सेंसिटिव है, क्योंकि इंसान की बॉडी सेवन टू सेवन पॉइंट एट की रेंज में काम करती है। यदि पीएच इससे कम हो गया या पीएच इससे बहुत ज़्यादा हो गया तो इंसान का सर्वाइवल नहीं हो पाएगा। एक रेंज में ही बॉडी फंक्शन कर पाती है और आपके जो बायोकेमिकल रिएक्शन है शरीर के अंदर वो भी उस पीएच उस रेंज में ही हो पाते हैं। उसी प्रकार जब आपका पीएच 5.6 से कम हो जाता है तो उसको बोलते हैं एसिड रेन, और जब एसिडिक रेन आपकी वाटर में, रिवर में फ्लो करती है तो उस पर्टिकुलर रिवर के जो पानी है उसको एसिडिक बना देती है। उस एसिडिक वाटर की वजह से जो एक्वेटिक एनिमल्स, बर्ड्स, जिनका सर्वाइवल उस रिवर पे है, उनकी लाइफ स्टेक खतरे में आ जाती है। तो पीएच का रोल उनकी लाइफ से रिलेटेड भी है, क्योंकि एसिडिक नेचर का एक और बहुत एग्जाम्पल एसिड रेन का ताजमहल। ताजमहल को एसिड रेन ने क्या उसकी दुर्दशा करी है वो आप हम सबके सामने है। उसका कलर चेंज कर दिया है, डिस्कलरेशन हो गया है। ताजमहल जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, सात अजूबों में से एक है, उसकी स्थिति आज ये है कि वो ताजमहल का कलर जो है एसिड रेन की वजह से चेंज हो गया है। तो ये पहला फैक्ट पीएच डाइजेस्टिव सिस्टम में कैसे हेल्प करता है मैंने आपको बता दिया। हमारे स्टोमक के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस होता है और ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड ही बेसिकली आपके डाइजेशन में हेल्प करता है। तो बेसिकली जब हम स्पाइसी फूड खाते हैं तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता है स्टोमक से, और उसकी वजह से आपके शरीर में आपको एसिडिटी महसूस होगी, आपको पेन महसूस होगा, आपको इरिटेशन महसूस होगा। तो एसिडिटी, पेन, इरिटेशन, इसकी समस्या यूज करने के लिए आप यूज कीजिए बेस का। एसिड को बेस न्यूट्रलाइज करेगा, तो यहाँ पर आप यूज करेंगे बेस का जो कि एंट एसिड है। जनरली मेडिकल स्टोर्स पे मिल जाते हैं। इसका बेहतरीन एग्जांपल है magnesium hydroxide, milk of magnesia, जो न्यूट्रलाइज कर देगा आपके एसिड को और आपकी जो इरिटेशन पेन की समस्या है, एसिडिटी की समस्या है, वो सॉल्व हो जाएगी। उसी प्रकार पीएच का एक और हमारी लाइफ में इंपॉर्टेंस है, वो है टूथ डीके में। मैंने बहुत से एक्सप्लेन किया आपको कि हमारे जो जो टूथ का डीके कब स्टार्ट होता है, जब हमारे माउथ में जो पीएच कंडीशन है, जो एसिडिक कंडीशन है, वो पाँच से भी कम हो जाए। तो 5.5 यदि आपका माउथ का जो पीएच है, माउथ के कंडीशन जो है वो 5.5 से भी कम हो जाती है, बहुत ज़्यादा एसिड होता है। वो एसिड क्यों प्रोड्यूस होगा? क्योंकि बेसिकली जो टूथ के पार्टिकल, जो आपने फूड स्टफ खाया, जो आपने शुगर खाया, आपने तमाम चीज़ें खाई, वो बेसिकली आपने प्रॉपरली उसको वॉश नहीं किया, प्रॉपरली आपने ब्रश नहीं किया, प्रॉपरली आपने क्लीनिंग नहीं की, तो क्लीनिंग नहीं करने के परिणाम स्वरूप वो पार्टिकल टीथ में फंस जाते हैं और वो पार्टिकल को जब बैक्टीरिया हमारे माउथ में मौजूद है वो उसको डिग्रेड करते हैं, उनको डिकम्पोज करते हैं, उसकी वजह से आपके माउथ में एसिडिक कंडीशन डेवलप होती है और उन एसिडिक कंडीशन की वजह से जो टूथ इनामल जो कि कैल्शियम फॉस्फेट से मिला गया है, बहुत ही हार्डेस्ट सब्सटेंस है, वो कोरोड होता है, वो कोरोड होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आप याद कीजिए। इसका एक ही सोल्यूशन है कि आप टीथ की प्रॉपर क्लीन क्लीनिंग करनी चाहिए। डॉक्टर सजेस्ट भी करते हैं टीथ की क्लीनिंग प्रॉपर होनी चाहिए। और जो हमारा हमारा टूथपेस्ट है उसमें आपको मिलेगा बेस। जो टूथपेस्ट हम यूज करते हैं उसमें सोडियम फ्लोराइड, वो बेसिक प्रॉपर्टी है, क्योंकि एसिड प्रोड्यूस हुआ आपके माउथ में, बेस उसको न्यूट्रलाइज कर देगा। तो टूथपेस्ट का जो कैरेक्टरिस्टिक है, जो जो नेचर है, वो बेसिक नेचर का होता है। ये आप फैक्ट याद रखिए। मैंने आपको बता दिया कुछ अपने एनिमल्स हैं, कुछ प्लांट्स हैं जो कि सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म के लिए भी पीएच का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि हनी बी मेथनोइक एसिड को आपकी बॉडी में स्टिंग कर देगी, जिससे आपकी बॉडी में पेन और इरिटेशन स्टार्ट हो जाएगा। उसके लिए क्या समाधान है? उसके लिए आप यूज करो baking soda, sodium hydrogen carbonate NaHCO3 baking soda use करेंगे तो बेस आपके एसिड को न्यूट्रलाइज कर देगा, समस्या दूर हो जाएगी। उसी प्रकार नेटल प्लांट, जो नेटल प्लांट है उसकी जो लीव्स है वो स्टिंगिंग नेचर की होती हैं, वो भी मेथनोइक एसिड इंसर्ट कर देती है जो उसको कॉन्टैक्ट करता है, जो उसके टच में आता है, चाहे वो एनिमल हो चाहे ह्यूमन बीइंग हो। तो बेसिकली जब वो आपके मेथनोइक एसिड आपकी बॉडी में आ गया तो यहाँ पर आपको यूज करना पड़ेगा डॉग प्लांट का। डॉग प्लांट की पत्तियों में आपका बेस होता है, उसको रब करने से ये चीज न्यूट्रलाइज हो जाएगी। ये मैंने आपको नेटल प्लांट के बारे में बहुत अच्छे से बता दिया। यहाँ पे स्लाइड में आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको नोट डाउन भी कर लीजिए कॉपी कॉपी और पेंसिल में। Nettle plant self defence mechanism को यूज करता है, इसकी पत्तियों से जो मेथनोइक एसिड निकलता है उसकी वजह से इसका सेल्फ प्रोटेक्शन भी होता है, ये इंपॉर्टेंट आपका है। और डॉग प्लांट हम यूज करते हैं जब आपका पत्तियों से जो मेथनोइक एसिड निकला उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए डॉग। इंपॉर्टेंट नेचुरल सोर्सेज हैं और उनमें क्या एसिड मिलता है। ऑब्जेक्टिव एग्जाम में आरएस का एग्जाम हो चाहे आपका एसीएफ का एग्जाम हो, आरएस हो, एसीएफ हो, चाहे आपका यूपीएससी का एग्जाम हो, ये कॉमन चीजें पहले पूछी गई हैं और आगे पूछ भी सकता है कि आपको नेचुरल सोर्स लिखेगा एक तरफ, एक तरफ लिखेगा एसिड और बोलेगा मैच दी फॉलोइंग।
एक तरफ लिखेगा नेचुरल सोर्स, एक तरफ लिखेगा एसिड, और पूछेगा आपसे मैच दी फॉलोइंग। तो जब आपको ये पता नहीं होगा कि कौन से नेचुरल सोर्स में कौन सा एसिड मिलता है तो प्रॉपरली आप मैच नहीं कर पाएंगे, उस सवाल को आप अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। तो कुछ कॉमन नेचुरल सोर्सेज और उनमें पाए जाने वाले एसिड्स को मैंने यहाँ पे लिस्ट डाउन किया है। सबसे पहले vinegar, acetic acid C H three C double O H. उसके बाद ऑरेंज, जो ऑरेंज फ्रूट है वहां मिलेगा आपको सिट्रिक एसिड। जो टैमरिंड है बेसिकली आपकी हल्दी है, वहां मिलेगा आपको टार्टरिक एसिड। टोमेटो मिलेगा आपको ऑक्जेलिक एसिड, बहुत इंपॉर्टेंट है, टोमेटो मिलेगा आपको ऑक्जेलिक एसिड। सोर मिल्क या दही या कर्ड में मिलेगा आपको लैक्टिक एसिड। सोर मिल्क में एसिड ज़्यादा होता है, फ्रेश मिल्क में एसिड थोड़ा कम होता है, यहाँ मिलेगा आपको लैक्टिक एसिड। लेमन में जो यूज़ करते हैं लेमन जूस, वहाँ पे मिलेगा आपको सिट्रिक एसिड। लेमन में भी सिट्रिक एसिड और ऑरेंज में भी सिट्रिक एसिड। इसी, इसीलिए लेमन और ऑरेंज जो है वो सिट्रस फ्रूट की कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि इनसे सिट्रिक एसिड हमें मिलता है। आंट स्टिंग हमने देखा, जब मधुमक्खी या हनी बी या आंट आपको बॉडी के अंदर जब स्टिंग करती है तो वो मेथनोइक एसिड को आपकी बॉडी में इंसर्ट कर देती है। तो आंट की स्टिंग हो, चाहे आपकी हनी बी की स्टिंग हो, चाहे नेटल प्लांट की स्टिंग हो, नेटल प्लांट में भी आपको बॉडी में मेथनोइक एसिड स्टिंग, उस स्टिंग से मेथनोइक एसिड आपकी बॉडी में आ जाएगा। H C double O H methanoic acid. देखिए हर इस टॉपिक की इतनी इंपॉर्टेंस है, ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि ऑब्जेक्टिव में तो क्वेश्चन पूछे जाएंगे ही। आरएस की मुख्य परीक्षा आरएस मेंस 2018, इसी लास्ट टाइम पे जो आरएस हुआ है, आरएस की मुख्य परीक्षा 2018 के अंदर एक 10 नंबर का सवाल, 10 नंबर का सवाल सीधा सीधा पूरा का पूरा पीएच पे आया था। तो कितनी इंपॉर्टेंस है, 10 नंबर का सवाल पूरा का पूरा pH based science and technology part से आरएस की परीक्षा में पूछा गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। क्वेश्चन ये था आपका कि what is pH scale. यहाँ पर आप देखिए pH Scale की डेफिनेशन, मैंने आपको pH Scale की डेफिनेशन बहुत अच्छे से समझाई है यहाँ पे। ये सारे पॉइंट्स आप इनमें से, इन पॉइंट में से दो तीन पॉइंट आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं कि pH scale denote concentration of hydrogen ion, pH scale is used to rank solution in terms of acidity और बेसिसिटी। pH Scale जो है किसी सॉल्यूशन का एसिड और बेसिक नेचर बताता है और इसको हम डिनोट करते हैं हाइड्रोजन आयन के कंसंट्रेशन से, और पीएच को कैलकुलेट करते हैं minus logarithm of H plus ion, इस फॉर्मूले से पीएच को कैलकुलेट करते हैं। तो बेसिक बात है, ये आपको पता होनी चाहिए। ये डेफिनेशन में आप लिख सकते हैं कि आपका जो सवाल पूछा गया था कि pH Scale क्या होता है। उसके बाद सवाल था आपका कि पीएच जो साइंटिस्ट है वो साइंटिस्ट कौन है जिसने pH Scale को डेवलप किया है, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने pH Scale को डेवलप किया है। तो बेसिकली यहाँ पे जो वैज्ञानिक आपको दिखेगा जिसने pH Scale को डेवलप किया है वो है सोरेन सोरेनसन। मैंने बताया भी था आपको अच्छे से यहाँ पे इनका नाम, ये नाम आप इस्तेमाल कीजिए, आपको यहाँ पे पूरे मार्क्स मिलेंगे। ये है बेसिकली सोरेन सोरेनसन, एक डेनमार्क, डेनमार्क जो कंट्री है, डेनिश, डेनमार्क कंट्री के एक बायोकेमिस्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। 1909 में इन्होंने पीएच कंसेप्ट को दिया था वर्ल्ड के सामने, और इसको पावर ऑफ हाइड्रोजन और पी से पोटेंशियल भी होता है, जो कुछ लोगों ने कमेंट किया है पोटेंशियल, वो भी सही है। पावर ऑफ हाइड्रोजन भी इसको हम कहते हैं, pH means power of hydrogen, potential of hydrogen.
ये बेसिकली आपका है। अब इसमें जो आपका फर्स्ट जो फर्स्ट क्वेश्चन का पहला part A part pH scale क्या है और किस वैज्ञानिक ने उसे डेवलप किया है, ये आप आंसर इजीली इस पूरे वीडियो में इसका आंसर दे सकते हैं देखने के बाद। दूसरा पार्ट था इसका कि बेसिकली आपका जो पीएच है वो टूथ डिके टूथ डिके के लिए पीएच चेंज को एक्सप्लेन करना है और आप टूथ डिके को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। पीएच चेंज मतलब टूथ डिके को आप जो पीएच चेंज की वजह से आपका टूथ डिके हुआ है उसे कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं और टूथ डिके को पीएच चेंज की टर्म में आपको एक्सप्लेन करना है। मैंने बार बार आपको एम्फेसाइज किया है, यहाँ पे मैंने आपको कई बार समझाया कि बेसिकली आपका जो pH change as the cause of tooth decay, जो मैंने कहानी पूरी समझाई आपको कि एसिडिक नेचर बनता है, बैक्टीरिया फूड को डिकम्पोज करते हैं, वो सारी कहानी आपको यहाँ लिखनी है। pH change as the cause of tooth decay, completely copy paste करना है, पूरे के पूरे नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये सवाल आपका एग्जाम में आया था। उसके अलावा टूथ डिके को प्रिवेंट कैसे करें आप, तो आप प्रॉपरली दंत मंजन का इस्तेमाल कीजिए सोने से पहले और मॉर्निंग में उठने के बाद आप प्रॉपरली ब्रश कीजिए, क्योंकि हमारी जो टूथपेस्ट होती है उसके अंदर होता है बेस, और बेस एसिड से रिएक्ट करने पे बनाता है आपका न्यूट्रल सॉल्यूशन, वो न्यूट्रलाइज कर देता है। तो बेसिकली एसिडिक मीडियम जब माउथ में नहीं रह पाएगा तो बैक्टीरिया प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाएंगे, टूथ डीके नहीं होगा। तो ये इजीली आपका बी पार्ट भी आप आराम से यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते थे यदि आपको पीएच के बारे में चीजें पता है। थर्ड पार्ट आपका जो एग्जाम में पूछा गया था वो था a milk man add a very small amount of baking soda to fresh milk, what will be its effect on the time taken by the milk to set as a curd. एक दूध वाला थोड़ी मात्रा में बेकिंग सोडा को ताजे दूध में मिलाता है, इसका दूध से दही बनने में लगने वाला समय पर क्या प्रभाव होगा। हम जानते हैं कि जो हमारा कर्ड है, जो दही है, वो दूध से ही बनता है और हमारे दही में मौजूद होता है लैक्टिक एसिड, दही में मौजूद होता है लैक्टिक एसिड की वजह से ही वो दूध दही में कन्वर्ट आपका होता है, ये हम जानते हैं बेसिक बात। तो सवाल आपसे ये पूछा गया था कि जो बेकिंग सोडा है उस बेकिंग सोडे को आपने यूज किया मिल्क में, तो कर्ड जो बन रहा है, जो कर्ड बनेगा वो कर्ड बनने में टाइम, पहले जो टाइम लगता था बिना बेकिंग सोडा यूज करे वो टाइम ज्यादा होगा या वो टाइम कम होगा। एक तो आप बिना बेकिंग सोडा का यूज करे मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करते हैं, और दूसरी पोजीशन, दूसरी स्थिति ये है कि आपने अगेन मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करा पर यहाँ पे आपने बेकिंग सोडा का यूज किया है। तो सवाल ये पूछा गया है कि बेकिंग सोडा के जब यूज कर रहे हैं तो क्या जो आपका मिल्क है वो जो कर्ड में कन्वर्ट हो रहा है उसका जो लगने वाला टाइम है वो ज़्यादा हो जाएगा या कम होगा। इसका जवाब भी मैंने आपको स्लाइड्स में क्लियरली दे दिया है, यहाँ पे ढंग से देखिए आप, मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया था आपको जब चार्ट मैंने आपको बताया था different different common acid common bases का। यहाँ पे आप देख सकते हैं बेकिंग सोडा का पीएच कितना है, बेकिंग सोडा का पीएच है 9, बेकिंग सोडा का पीएच है नाइन, बेकिंग सोडा पीएच का नाइन का मतलब यहाँ पे बेसिक प्रॉपर्टीज है, वो बेसिक नेचर का है। बेकिंग सोडा होता है sodium hydrocarbonate N A H C O three, basic nature का है। और हम जानते हैं कर्ड में मौजूद होता है आपका लैक्टिक एसिड, कर्ड में मौजूद होता है लैक्टिक एसिड। तो बेसिकली जब बेस आप यूज करेंगे, बेकिंग सोडा एक बेस है जो कि आप मिल्क में यूज करेंगे तो मिल्क में आपका एसिड है और यहाँ बेस है, तो बेस एसिड से रिएक्ट करके न्यूट्रलाइज कर देगा, तो एसिड का इफेक्ट कम हो जाएगा, एसिड का इफेक्ट कम हो जाएगा। लेकिन हमें कर्ड, हमें मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करने के लिए लैक्टिक एसिड चाहिए, वो बेसिक चीज है। तो बेसिकली आपका लैक्टिक एसिड जो है वो न्यूट्रलाइज हो गया बेकिंग सोडा की वजह से, तो आपका टाइम जो है वो कन्वर्ट होने में बढ़ जाएगा। जो टाइम पहले लगता मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट होने में, बेकिंग सोडा के यूज के बाद में वो टाइम आपका बढ़ जाएगा। तो सारे फैक्ट्स लिखकर आप क्लियरली एक्सप्लेन कर सकते थे कि जो टाइम है वो आपका यहाँ पे बड़ा टाइम यहाँ पे इंक्रीज होगा। बेसिक बात है, अगर आपको pH Scale का पूरा चीज कंसेप्ट क्लियर है, इस सवाल का जवाब दस नंबर का सवाल था, दस में से आप आठ या नौ नंबर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं यदि pH Scale की पूरी चीज आपको पता है। ऐसे सवाल घुमा फिरा के ऑब्जेक्टिव में पूछेगा तो आपकी तैयारी subjective R S mains as well as objective RPSC ACF FRO as well as R S pre के हिसाब से होनी चाहिए। एक तीर से दो निशाने। ये सवाल आपका आर एस मेंस दो हज़ार अठारह की परीक्षा पेपर टू साइंस के सेक्शन में पूछा गया था, दस नंबर का सवाल था। तो बेसिकली मैंने जो सारी बातें आपको बताई, ये देखिए बेकिंग सोडा, तो बेकिंग सोडा जो है बेसिकली ये लैक्टिक एसिड जो कि आपका कर्ड में मौजूद होता है उसको न्यूट्रलाइज कर देता है, जबकि हमें लैक्टिक एसिड चाहिए कर्ड को बनाने के लिए, तो यहाँ पे टाइम आपका बढ़ गया है। ये बहुत ही सिंपल चीज़ है जो आप इस, इस स्लाइड की सहायता से भी समझ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पर, चाहे वो यूट्यूब के वीडियोस हो, चाहे हमारे Unacademy के प्लस कोर्सेज हो। Unacademy के प्लस कोर्स में जुड़ने का सबसे बड़ा फायदा ये है, आपके सारा सिलेबस, चाहे वो आरएस का एग्जाम हो, चाहे एसीएफ का एग्जाम हो, चाहे फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम दे रहे हो, आप एसआई की भर्ती दे रहे हो, आप रीट की एग्जाम दे रहे हो, आप पटवारी का एग्जाम दे सकते हो, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, उन सभी एग्जाम्स के अंदर यदि आप Unacademy के प्लस कोर्स से जुड़ते हैं तो आपकी फी भी बहुत नॉमिनल है। तमाम इंस्टीट्यूट आप जयपुर में, जोधपुर में, उदयपुर में जाएंगे, वहाँ सालाना फीस साठ से अस्सी हज़ार होती है, लेकिन Unacademy पे एक साल की फी डिस्काउंट के बाद मात्र छः हज़ार तीन सौ रुपये है। उसमें भी आप ईएमआई का मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ईएमआई मोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपका इंटरेस्ट फ्री होगा। पर मैंने शायद चार सौ पाँच सौ रुपये की आपकी ईएमआई आएगी, उसमें पूरे साल तक आप तमाम वीडियो, सारे कोर्स आप दे सकते हैं। मेरे अलावा जो भी, जो भी क्लासेस इस Unacademy के प्लेटफॉर्म पे वीडियोस में ले रहे हैं, वो सारे वीडियोस आप सुन सकते हैं। और मेरा कोड एन ई वी टेन आप यूज़ करेंगे तो उस कोड का इस्तेमाल करने से आपकी फी को टेन परसेंट वेव ऑफ कर दिया जाएगा। तो आपका दिन शुभ रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। और आज इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे है, इसकी मैं आप सबको शुभकामनाएं देता हूं।